Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. Ancient godly monarch chapter 871 to 880। इस समय जून मेंगचेन का सुंदर सिलहूट और भी प्रभावशाली हो गया था। उनके प्रतिद्वंद्वी कांग एओ थे, जोली प्रीफेक्चर के शीर्ष रैंकर थे। जून मेंगचेन के एक मुक्के से उसने एक हाथ खो दिया और मंच से बेखौफ उड़ा दिया गया। जून मेंगचेन के चारों ओर लिपटा राजा कवच गायब हो गया। उन्होंने आगे की ओर देखा, कांग एओ पर उनकी नजरें थीं जब उन्होंने कहा, तुम एक भी वार का सामना नहीं कर सकते। क्या तुम मुझे चुनौती देने के योग्य भी हो? बोलने के बाद वह अपने मूल स्थान पर लौट आया और चुपचाप बैठ गया, जैसे कि कैंग एओ को हराना कोई महत्वपूर्ण बात नहीं थी जिसके बारे में गर्व होना चाहिए। केवल ग्यारह बचे हैं। शीर्ष दस में एक और। जून मेंगचेन और उनके संप्रदाय के सदस्यों को चुनौती देने वाला कोई और नहीं होना चाहिए। दर्शक मुग्ध हो गए। अमर भोज की मेजबान सीट पर दोंगशिंग टिंग ने अपने बगल में राजकुमारी ग्लेस पर गहरी नजर डाली। यह राजकुमारी ग्लेज वास्तव में उसकी प्रतिष्ठा के योग्य थी, क्या सटीक निर्णय है। मंच पर एक और सन्नाटा पसर गया। चुने गए सभी ग्यारह स्वर्ग शांतिपूर्वक प्रतीक्षा कर रहे थे, जैसे कि इससे उनका कोई लेना देना नहीं है। कोई भी दूसरों को चुनौती देने नहीं गया। आखिरकार यह देखने के लिए अंतिम लड़ाई होगी कि शीर्ष दस कौन थे और किसी भी प्रतिभागी को दूसरों के खिलाफ जीतने में सक्षम होने का पूर्ण विश्वास नहीं था। इसलिए वे सभी बहुत सतर्क थे। प्रतीक्षा की यह दूसरी अवधि बहुत लंबे समय तक चली। अंत में किसी की आभा में उतार चढ़ाव आया जैसे कि उसे अधीरता ने जकड़ लिया हो। यह व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि ब्लेजिंग सन प्रीफेक्चर के शीर्ष रैंकर डुगु जिशान थे। डोंगशिंग टिंग की आंखों में तेज की चमक और तेज हो गई, वह बुदबुदाए बिना नहीं रह सका। राजकुमारी, आपका निर्णय बिल्कुल ईश्वर जैसा है। मैंने सुना है कि राजकुमारी ग्लेज में स्वर्गीय भाग्य में झांकने और स्वर्गीय रहस्यों को समझने की क्षमता है और आप वास्तव में अपनी प्रतिष्ठा के योग्य हैं। क्या ऐसा हो सकता है कि राजकुमारी को पहले से ही पता हो कि शीर्ष तीन रैंकर्स कौन है होगा? चीजों को निकालने के लिए मेरे नक्षत्र से मेरे सहज संबंध का उपयोग करना लाखों मार्शल दांव में से केवल एक ही रास्ता है, इसे दूरदर्शिता नहीं माना जा सकता है। ऐसा कोई नहीं है जो सब कुछ जानने में सक्षम हो और मैं यह बताने में असमर्थ हूं कि कौन है शीर्ष तीन हो सकते हैं, राजकुमारी ग्लेज ने शांति से उत्तर दिया। युद्ध मंच पर दुगु जिशान की आभा वातावरण में व्याप्त होने लगी। वह ब्लेजिंग सन प्रीफेक्चर द्वारा चुना गया स्वर्ग है, इसलिए उसने जो साधना कलाएं विकसित की वे सभी आग से संबंधित थीं। उनकी सहज तकनीकें अतुलनीय रूप से अत्याचारी थीं और तारकीय मार्शल काश्तकारों की तकनीकों और कलाओं का उनके व्यक्तित्व पर एक निश्चित मात्रा में प्रभाव पड़ता था। उदाहरण के लिए, जो लोग भयावह विष कलाओं का अभ्यास करते थे वे धीरे धीरे ठंडे और कपटी हो जाते थे। जो लोग बर्फ की कलाओं की खेती करते हैं उनके व्यक्तित्व पाले के समान होंगे आदि। आगे इंतजार करने की क्या बात है? मो वेन, मैं ब्लेजिंग सन प्रांत का शीर्ष रैंकर हूं, जबकि आप सुप्रीम मून प्रीफेक्चर के शीर्ष रैंकर हैं। हमारी साधना कला और तकनीकों की विशेषताएं इसके ठीक विपरीत हैं।
देखते हैं कौन अधिक बलवान है, डुगु जिशान ने मो वेन की ओर इशारा करते हुए अपनी उंगली उठाई। मो वेन का फिगर सुडौल था, जिसकी सीमा एकदम सही थी। बाहर से एक बर्फ जैसी ठंडी सुंदरता, लेकिन जब वह वास्तव में युद्ध में पराक्रम के साथ आगे बढ़ती है तो उसकी ताकत अतुलनीय रूप से आश्चर्यजनक होती है। बाहर निकलते हुए उसकी ठंडी आंखों ने डुगु जिशान को देखा। चूंकि दुगु जिशान उससे लड़ने के लिए उत्सुक है, उसने उसकी चुनौती स्वीकार करने में कोई आपत्ति नहीं की। उनका औरस आगे निकल गया, जिससे युद्ध का आधा हिस्सा गर्म होकर झुलस गया, जबकि दूसरा आधा बर्फ ठंडा हो गया। दुगु जिशान की आभा अतुलनीय रूप से झुलसाने वाली थी, जो स्वर्ग और पृथ्वी को भस्म करना चाहती थी। यहाँ तक कि उसके आसपास की हवा भी इतनी गर्म हो गई कि हवा के कण लाल हो गए। मो वेन की आभा अतुलनीय रूप से सर्द थी, ठंड हर चीज पर छाई हुई थी, आकाश और पृथ्वी को ठंडक दे रही थी। उन दोनों ने पहले कभी एक दूसरे के खिलाफ लड़ाई नहीं की थी। अभी पाला और आग हवा में इकट्ठा होकर एक दूसरे से टकरा रहे थे, जिससे एक अत्यंत भयानक दृश्य बन रहा था। सिजलिंग की आवाजें अंतहीन सुनाई दे रही थीं और दर्शक स्पष्ट रूप से देख सकते थे कि युद्ध मंच अब दो भागों में विभाजित हो गया था, एक झुलसता हुआ नरक था जबकि दूसरा एक बर्फीली खाई थी। उनका प्रभामंडल और मजबूत होता गया, बार बार एक दूसरे से टकराते रहे। दुगु जिशान और मो वेन भी एक दूसरे के करीब कदम दर कदम आगे बढ़े। दुगु जिशान के ऊपर धधकती लपटों का एक चरखा दिखाई दिया। इससे निकलने वाली गर्मी इतनी जबरदस्त थी कि यह सब कुछ भस्म कर सकती थी। मो वेन के ऊपर एक फ्रॉस्ट क्वीन की बर्फ की मूर्ति दिखाई दी। एक लंबा भाला उस मूर्ति के हाथ में था क्योंकि उसने रक्षात्मक रुख अपनाया था। बूम! अचानक धधकते चक्र से आग की असीम धाराएं निकलीं, जो उग्र ड्रैगन के समान थीं, जो मो वेन की ओर बढ़ रही थीं। ठंडी रानी का भाला बार बार वार करता है, स्वर्ग और पृथ्वी को बर्फ के रूप में अचानक गिरा देता है, धधकती गर्मी को नकारना चाहता है, जिससे अंतहीन सिजलिंग आवाजें निकलती हैं। दुगु जिशान बाहर निकल गया। जैसे ही उसने उसे बाहर की ओर छोड़ा, उसके हाथ में हवा और आग का एक धधकता पहिया दिखाई दिया। हवा के बढ़ते प्रभाव के अलावा धधकती गर्मी ने पाले को पिघला दिया क्योंकि हमले ने सीधे मो वेन को निशाना बनाया। मो वेन का भाला तेजी से गोलों में बदल गया, जिससे चरखा अवरुद्ध हो गया क्योंकि प्रभाव के कारण वह अलग हो गया। हालांकि अभी हवा और आग के और भी पहिए प्रकट हुए, क्योंकि उनमें से लाखों ने उन्मादी रूप से मो वेन की ओर निशाना साधा। एक पल के लिए इन धधकते पहियों की शक्ति से बर्फ और पाले का क्षरण हो गया। मो वेन का रूप बदल गया, बर्फ के एक लबादे ने उसे ढक लिया और उसके बाल बर्फ के टुकड़े में बदल गए। उसके पीछे बर्फ की रानी, ठंड की रानी का प्रेत दिखाई दिया। अपने हाथ की एक लहर के साथ बर्फ के अनगिनत भाले बाहर निकले, जैसे कि सर्द की धाराएं वातावरण में व्याप्त हो गईं, जिससे गर्मी बेअसर हो गई। चरम विपरीत की दो ऊर्जाएं एक दूसरे के खिलाफ अंतहीन रूप से टकराईं, सब कुछ नष्ट कर दिया। मो वेन दुगु जिशान की ओर बढ़े, क्योंकि उनके पीछे फ्रॉस्ट देवी प्रेत ने एक दिव्य चमक बिखेरना शुरू कर दिया। एक पल में वह अपने प्रतिद्वंद्वी के सामने आ गई। तुम मौत को दावत दे रहे हो, दुगु जिशान ने ठंडी सूंघी और उसके पास से तेज गर्मी निकली। उसका पूरा शरीर धधकती लपटों में बदल गया क्योंकि गर्मी की धाराएं बार बार निकल रही थीं।
एक ही हाथ से उसने चरखे का चित्र बनाया जो आकाश के नीचे सब कुछ भस्म कर सकता था। हालाँकि अचानक दुगु जिशान के चेहरे में भारी बदलाव आया। मो वेन के पीछे फ्रॉस्ट क्वीन को डरावने रूप में घूरते हुए उसके सामने भयानक चरखा एक फ्रॉस्ट क्वीन के भाले के प्रेत द्वारा ठीक से छेदा गया और जम गया। जैसे ही उसका शरीर धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके जम गया, चटकने की आवाजें आने लगीं। मैं मानता हूं, दुगु जिशान दहाड़ा। बस एक पल की धीमी गति से वह एक बर्फ की मूर्ति में बदल जाता और वहीं मर जाता। जैसे ही उनकी आवाज फीकी पड़ी, मो वेनम पीछे हट गए। डुगु जिशान ने अपनी अग्निगुण ऊर्जा को परिचालित किया और बर्फ को पिघलाते हुए अपने शरीर को गर्म किया। हालाँकि वह जल्द ही ठीक हो गया, लेकिन उसका चेहरा देखने में बेहद बदसूरत था। वह हार गया था। वह समाप्त होने वाला अंतिम बन गया और क्या अधिक है, यह लड़ाई उसके द्वारा शुरू की गई थी। अब से शीर्ष दस रैंकर्स दिखाई दिए। डोंगशिंग टिंग के दिल में सिर्फ एक आह भरी जा सकती थी, वो प्रभावित हुए बिना नहीं रह सका। प्रिंसेस ग्लेज का फैसला उनसे कई गुना ज्यादा सटीक था। सब कुछ वैसा ही था जैसा उसने कहा था। कांग एओ और डुगु जिशान ऐसे थे जो अपने धैर्य को नियंत्रित नहीं कर सके। आखिरकार क्योंकि उन्होंने चुनौतियों की शुरुआत की, वे समाप्त हो गए। डुगु जिशान ने अपने दिल में भारी निराशा के साथ मंच छोड़ दिया। अब केवल शीर्ष दस रैंक वाले ही मंच पर रह गए हैं। शीर्ष दस में प्रवेश करने के लिए सभी को बधाई, डोंगशेंग टिंग हंसा, फिर भी उसने अपने दिल में बेहद नाखुश महसूस किया। शीर्ष दस में आदित्य, जुन मेंग चेन और जी किंगजुआन ने तीन स्थानों पर कब्जा किया। हालाँकि हालाँकि वह दुखी था, उसने कुछ नहीं कहा। यह आदित्य वर्षों पहले जो हुआ उससे बेहद असंतुष्ट होना चाहिए। फिर वह फिर से अपनी क्षमताओं के साथ शीर्ष तीन रैंकर्स का हिस्सा बनने की इच्छा रखते हुए यहाँ पहुंचे। चाहते हैं कि उनके शाही पिता उन्हें एक बार फिर से देखें, जिससे स्थिति और अधिकार हासिल करने का मौका मिल सके। इस प्रकार उसके लिए राजकुमारी किंगेर के संपर्क में आना आसान होगा। शायद अपने शाही पिता के व्यक्तिगत शिष्य बनने के अलावा आदित्य के पास लेने के लिए कोई और रास्ता नहीं था। निस्संदेह आदित्य दिवास्वप्न देख रहा था। भले ही उन्होंने पूर्वी संत अमर संप्रदाय में प्रवेश किया हो, डोंगशिंग टिंग के पास आदित्य को मौत के घाट उतारने के लाखों तरीके थे। स्वाभाविक रूप से फिर भी डोंगशिंग टिंग को उम्मीद नहीं थी कि आदित्य शीर्ष तीन में प्रवेश कर सकता है, क्योंकि एक बार जब आदित्य शीर्ष तीन का हिस्सा बन गया और चीजें वैसी नहीं हुई जैसी उन्होंने उम्मीद की थी, तो यह बंदा कुछ पागल चीजें कर सकता है जो उसके शाही पिता की प्रतिष्ठा को धूमिल कर दे। हालाँकि ऐसा होने की संभावना बहुत कम थी, फिर भी बेहतर यही होगा कि अधिक सतर्क रहें। प्रतिभाओं का यह बैच बुरा नहीं है। शीर्ष दस सभी उत्कृष्ट प्रतिभाएं हैं, एक अमर राजा ने प्रशंसा की। हाँ, वे सभी बेहद मजबूत हैं। मैं यह देखने के लिए उत्सुक हूं कि शीर्ष तीन में कौन प्रवेश करेगा। हर कोई एक ब्रेक लें और पहले व्यंजनों का आनंद लें और अपनी तनावग्रस्त नसों को आराम दें, डोंगशेंग टिंग मुस्कुराया। जिसके बाद दस प्रतिभागियों ने मंच छोड़ दिया और अपनी अपनी सीट पर वापस चले गए। क्लाउड प्रांत जिस स्थान पर था वह अत्यंत विशिष्ट था, क्योंकि दस में से तीन प्रतिभागियों ने उस दिशा की ओर रुख किया। आदित्य, जून मेंगचेन और जी किंगजुआन। अभी क्लाउड प्रांत की वे प्रमुख शक्तियां भी केवल उन्हें देखते ही चुप हो सकती हैं।
ये तीनों टॉप टेन में शामिल थे। कम से कम वे एक सर्वोच्च अमर राजा के व्यक्तिगत शिष्य बन सकते थे। हालाँकि ये तीनों पहले से ही उत्कृष्ट थे, किसी ने भी उम्मीद नहीं की थी कि वे इतने उत्कृष्ट होंगे और शीर्ष दस में शामिल होंगे। वे कितने चमकदार हैं? आदित्य ने उनकी प्रतिक्रियाओं की परवाह नहीं की और वापस अपनी सीट पर लौट गए। उनका असली उद्देश्य केवल शीर्ष दस में शामिल होना नहीं था। अगला, इन दस प्रतिभागियों की रैंकिंग निर्धारित करने के लिए अंतिम रैंकिंग लड़ाई शुरू होगी। सभी आइए चर्चा करें और कुछ नियम निर्धारित करें, डोंगशिंग टिंग ने मुड़कर विभिन्न अमर राजाओं पर विचार किया। राजकुमारी ग्लेस के पास कई अच्छे विचार हैं, हम उनकी राय क्यों नहीं लेते? राजकुमारी, तुम क्या सोचती हो? डोंगशिंग टिंग मुस्कुराया। अंतिम रैंकिंग लड़ाई अत्यधिक महत्व की है और इसे बहुत सावधानी से किया जाना है। मुझे लगता है कि यह पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय के वरिष्ठों के साथ साथ नियमों को निर्धारित करने वाले महामहिम के लिए बेहतर होगा, राजकुमारी ग्लेस ने अस्वीकार कर दिया। वह जानती थी कि पूर्वी संत अमर संप्रदाय के मामलों में अपनी जगह से अधिक और दखल देना उचित नहीं था। हो सकता है क्योंकि राजकुमारी ग्लेज ने इसे इस तरह रखा है, मैं विभिन्न वरिष्ठों के साथ चर्चा करूँगी और फिर नियम निर्धारित करूँगी, डोंगशिंग टिंग ने अपना सिर हिलाया और अमर राजाओं के साथ एक सम्मेलन शुरू किया। क्या हमारी प्रेरणा को और बढ़ाने के लिए शीर्ष तीन रैंकिंग के लिए पुरस्कारों को प्रकट करना संभव है? इस समय एक स्पष्ट आवाज़ सुनाई दी। सभी की निगाहें क्लाउड प्रांत की ओर मुड़ गईं और पता चला कि बोलने वाला कोई और नहीं था जून मेंगचेन की तुलना में। वे मदद नहीं कर सकते थे, लेकिन अपने दिल में डांटते थे, यह युवक इतना अधीर था, क्या उसने वास्तव में सोचा था कि वह शीर्ष तीन का हिस्सा बन पाएगा? हालाँकि जून मेंगचेन ने जो ज़बरदस्त ताकत दिखाई थी, उसे देखते हुए दर्शकों ने इस संभावना को पूरी तरह से खारिज नहीं करने का साहस किया। लेकिन पूर्वी ऋषि अमर सम्राट का निजी शिष्य बनना उन्हें प्रेरित करने के लिए पर्याप्त नहीं था। यह युवा साथी पुरस्कारों के बजाय अधिक उत्सुक लग रहा था, कितना हास्यप्रद। छोटे दोस्त दिए गए पुरस्कारों की तुलना में शीर्ष तीन की स्थिति बहुत अधिक मूल्यवान है, एक अमर राजा हंसा, आप पूर्वी ऋषि अमर सम्राट के निजी शिष्य बन सकते हैं। हाँ हाँ पहले मुझे पुरस्कारों के बारे में बताओ। वैसे भी कोई विवाद नहीं है, जून मेंगचेन ने जारी रखा। वह संरक्षण में प्रवेश नहीं करेगा और वैसे भी पूर्वी संत अमर सम्राट को अपने गुरु के रूप में लेगा, इसलिए उसके लिए कोई आकर्षण नहीं था। कोई बात नहीं, उस स्थिति में मुझे पुरस्कारों के बारे में बात करने दो, डोंगशेंग टिंग मुस्कुराया। डोंगशेंग टिंग की आँखें सभी प्रतिभागियों पर छा गईं और उनके चेहरे पर मुस्कान आ गई। शीर्ष तीन के लिए पुरस्कार पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय की संपत्ति पर विचार करते हुए स्वाभाविक रूप से अमर राजा रैंक पर खजाने होंगे। उस स्तर के खजाने कुछ अमर थेनीम के विशेषज्ञों के पास संपर्क में आने का कोई रास्ता नहीं था। फिर भी इस बार शीर्ष तीन रैंकर्स के पास अमर राजा खजाने को हासिल करने का अवसर था। यह कितना मूल्यवान था। इस अमर भोज के लिए शीर्ष रैंकर को एक स्काई रॉक रून बोन प्राप्त होगा। स्काई रॉक अमर राजा मेरे पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय के चार सर्वोच्च पैरागॉन में से एक है। अमर राजा आमतौर पर उसे पैरागॉन स्काई रॉक के रूप में संदर्भित करते हैं और वह केवल अमर सम्राट बनने से एक कदम दूर। इस रूनिक बोन में खुद पैरागॉन स्काई रॉक की सार ऊर्जा है।
डोंगशेंग टिंग ने बात की, उनके शब्दों ने कई अमर राजाओं को भी अपने दिल को हिलाते हुए महसूस किया। पैरागॉन स्काई रॉक, आसमान का वह बुलंद शासक। उनसे एक रूनी हड्डी प्राप्त करना बेहद कठिन था और किसी की समझ के लिए अतुलनीय रूप से अत्यधिक लाभ था, अगर किसी को रून हड्डी में खुदे हुए रनों पर ध्यान देना था। भोज में अनगिनत इमॉर्टल फाउंडेशन विशेषज्ञ अविश्वास से घूर रहे थे। अगर उन्हें स्काई रॉक रून बोन मिल जाए तो यह कितना अच्छा होगा। अफसोस की बात है कि केवल शीर्ष रैंक वाले ही इतना मूल्यवान खजाना प्राप्त कर सकते हैं। दूसरे रैंकर के लिए इनाम इसी तरह मेरे पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय के एक प्रतिद्वंद्वी द्वारा परिष्कृत किया गया खजाना है। इस पैरागॉन ने एक बार हज़ारों वर्षों तक एक पहाड़ की प्राचीर से पहले खेती की थी, उस पर उत्कीर्ण खेती में अपनी अंतर्दृष्टि छोड़ दी थी। यह अत्यधिक मूल्यवान भी है। अमर राजा। सदमे की हांफते हुए डोंगशेंग टिंग शांति से आगे बढ़ते रहे। अमर राजाओं को भी उम्मीद नहीं थी कि इनाम के तौर पर इतना कीमती खजाना निकाला जाएगा। पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय के चार महान पैरागॉन ऐसे पात्र थे जिन्होंने शुरुआत से ही पूर्वी ऋषि अमर सम्राट का अनुसरण किया था। वे संप्रदाय के भीतर शिखर पर सर्वोच्च पात्र हैं और पूर्वी ऋषि अमर सम्राट के ठीक नीचे सबसे मज़बूत हैं। तीसरे रैंकर के इनाम के लिए यह एक अमर राजा रैंक वाला दिव्य हथियार है। क्योंकि आकाशीय घटना आरोही के पास अमर राजा रैंक वाले हथियारों की शक्ति को पूरी तरह से उजागर करने का कोई तरीका नहीं है। यह खजाना एक उड़ने वाला दिव्य हथियार है और इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, एक जीवन रक्षक उपाय के रूप में डोंगशिंग टिंग बोले। एक अत्यंत दुर्लभ उड़ने वाला अमर राजा रैंक का खजाना तीसरे रैंकर के लिए एक इनाम था। यह कौन सी अवधारणा थी? तीनों खजाने अमर राजा के पद पर हैं। क्या तुम अब संतुष्ट हो? डोंगशिंग टिंग जून मेंगचेन को देखकर मुस्कुराया। हाँ हाँ। चूँकि यह मामला है, मैं निश्चित रूप से शीर्ष तीन रैंकर्स में से एक बनूँगा, जून मेंगचेन हंसे। उनके शब्द लापरवाह और अनर्गल थे, फिर भी जंगली अहंकार की भावना दे रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे उन्हें यकीन था कि वह निश्चित रूप से शीर्ष तीन में से एक बनेंगे। यह पहले से ही सामान्य स्तर से बहुत आगे का अहंकार है। दस प्रतिभागी अपने आप में सभी असाधारण व्यक्ति थे। उनमें से कौन पूर्ण प्रतिभाशाली नहीं था? शीर्ष दस में आना इतना आसान कैसे हो सकता है? जून मेंगचेन के साथी संप्रदाय के सदस्यों के अलावा, जो दानवस्तर के पात्र थे, गुसुतियान की पंखराजा, हुआ ताइक्सू, रूथलेस, ये कियानचेन, किंता और मो वेन जैसे अन्य सभी बेहद शक्तिशाली थे। यह दर्शकों के लिए एक सिरदर्द था क्योंकि उनमें से किसी के लिए भी इसका सफाया करना अफसोस की बात होगी। मेरा एक सवाल है जो मैं आपकी महारानी से पूछना चाहता हूँ। इस समय राजकुमारी ग्लेज ने हस्तक्षेप किया। डोंगशिंग टिंग मुस्कुराए, राजकुमारी, कृपया बेझिझक। हुआ ताइक्सू और रूथलेस, वे दोनों शीर्ष दस में हैं, लेकिन क्या उन्हें अंतिम शीर्ष तीन स्थानों के लिए माना जाएगा? राजकुमारी ग्लेज ने पूछा। हुआ ताइक्सू और रूथलेस क्रमशः असंख्य अवतार अमर राजा के साथ साथ अपराजय शैतान राजा के शिष्य थे। साथ ही वे पूर्वी संत अमर संप्रदाय के व्यक्ति नहीं थे। इस प्रकार क्या होगा यदि वे शीर्ष तीन रैंक में आ गए? पूर्वी ऋषि अमर सम्राट उन्हें अपने शिष्यों के रूप में नहीं ले पाएँगे। स्वाभाविक रूप से उन्हें भी गिना जाता है।
यदि वे शीर्ष तीन में प्रवेश करते हैं तो भी उन्हें पुरस्कार दिया जाएगा। मेरे शाही पिता किसी को भी उनकी इच्छा के विरुद्ध मजबूर नहीं करेंगे, वे अपनी इच्छा से चुन सकते हैं, यदि वे चाहते हैं मेरे शाही पिता को गुरु के रूप में लें या न लें। सब कुछ निष्पक्ष है। डोंगशेंग टिंग की सीधी सादी हँसी ने हवा को भर दिया, जिससे शिष्टता का आभास हुआ। हम समझ गया, राजकुमारी ग्लेस की अभिव्यक्ति नहीं बदली। हालाँकि वह अपने दिल में अच्छी तरह से जानती थी कि इस कार्यक्रम में हुआ ताइक्सू और रूथलेस की भागीदारी की व्यवस्था किसी और ने नहीं बल्कि डोंगशेंग टिंग ने की थी। वे अन्य प्रतिभागियों के लिए एक परीक्षा थे। यदि ये दोनों शीर्ष तीन का हिस्सा बन गए तो इसका मतलब है कि अन्य लोगों के पास पूर्वी संत अमर सम्राट को अपने गुरु के रूप में लेने की योग्यता नहीं थी। यदि नहीं तो लोगों को इस बारे में बात करते हुए सुनना बेहद बदसूरत होगा कि कैसे पूर्वी ऋषि अमर सम्राट के शिष्यों की प्रतिभा का स्तर असंख्य अवतार अमर राजा और अपराजय शैतान राजा के व्यक्तिगत शिष्यों की तुलना में कम है। पूर्वी ऋषि अमर सम्राट किस प्रकार का चरित्र था? हालाँकि उन्होंने शायद ही कभी शिष्यों को लिया, लेकिन ऐसा कोई तरीका नहीं था कि वे लोगों को यह कहने की अनुमति दें कि उनके द्वारा स्वीकार किए गए शिष्यों की गुणवत्ता दूसरों की तुलना में निम्न स्तर की थी। यद्यपि सत्य में उनके सभी शिष्यों का प्रत्येक अमर राजा के शिष्यों से अधिक शक्तिशाली होना असंभव था। कम से कम उनके पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय द्वारा आयोजित प्रति सौ वर्ष में एक बार होने वाले अमर भोज में ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। यदि नहीं तो एक बार यह शब्द अमर लोकों में फैल गया तो उसकी प्रतिष्ठा का क्या होगा? महाराज, शीर्ष दस की रैंकिंग के लिए परीक्षण सावधानी से किया जाना चाहिए। रैंकिंग निर्धारित करने के लिए केवल एक दौर की लड़ाई का उपयोग नहीं किया जा सकता है। मेरा सुझाव है कि हम परीक्षण के तीन दौर करें। युद्ध कौशल का परीक्षण, सभी की साधना को दबाना वे एक दूसरे के खिलाफ लड़ने के समान स्तर के आधार निश्चित रूप से एक मानदंड है। हम इसे तीसरे दौर के नियमों के रूप में उपयोग कर सकते हैं। यह उनके युद्ध कौशल का निर्धारण करने का सबसे सीधा तरीका होगा। पहले दो परीक्षणों के लिए हम कर सकते हैं, अमर राजाओं को कार्य करने के लिए आमंत्रित करें और प्रतिभागी की इच्छा और दृढ़ संकल्प के साथ साथ उनके स्वभाव का परीक्षण करें। और से पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय के एक परम अमर राजा ने धीमी आवाज़ में सुझाव दिया। स्वाभाविक रूप से विशिष्टताओं के संबंध में हमें अभी भी महामहिम से इनपुट की आवश्यकता है। मैं केवल एक सुझाव दे रहा हूँ। अच्छी बात कही गई है। लड़ाकू कौशल अधिक महत्वपूर्ण मानदंडों में से एक है और चूँकि उनकी खेती के आधार सभी अलग अलग हैं, वे सभी तीसरे दौर के परीक्षण के लिए एक ही स्तर पर दबा दिए जाएँगे, डोंगशेंग टिंग मुस्कुराया। आप जो कहते हैं हम उसके साथ चलेंगे और परीक्षण के तीन दौर होंगे। हर दौर को रैंक किया जाएगा और परिणाम तीन राउंड के लिए सारणीबद्ध किए जाएँगे, इससे पहले कि हम यह निर्धारित करें कि शीर्ष तीन कौन हैं। महाराज समझ में आता है, आसपास के अमर राजाओं ने सिर हिलाया। पहला परीक्षण ड्रीम दानव राजा द्वारा संभाला जाएगा, फिर यह सबसे उपयुक्त है, डोंगशेंग टिंग ने मुड़कर एक अमर राजा की ओर देखा जो उनसे ज़्यादा दूर नहीं था। यह अमर राजा काले घेरे में था। वास्तव में वह वर्तमान में उस कुर्सी पर गहरी नींद की अवस्था में लग रहा था जहाँ वह वर्तमान में बैठा हुआ था। डोंगशेंग टिंग इससे परेशान नहीं थे, वे जानते थे कि ड्रीम दानव किंग उन्हें सुनने में सक्षम था।
यह ड्रीम डेमन किंग कई शक्तिशाली विशेषज्ञों के लिए बिल्कुल दुःस्वप्न था। वह दूसरों के सपनों के माध्यम से मारने में सक्षम था और पूर्वी संत अमर संप्रदाय के भीतर एक अत्यंत भयानक अस्तित्व था। वास्तव में यह अत्यंत उपयुक्त है यदि पहला परीक्षण ड्रीम दानव राजा द्वारा किया जाता है। अन्य अमर राजा मुस्कुराए। हालाँकि यह अभी भी जल्दी है। उन्हें थोड़ा और आराम करने दें, जब तक हम इस सुगंधित शराब का आनंद लेना जारी रखते हैं। डोंगशेंग टिंग ने अपना कप उठाया और अमर राजाओं को टोस्ट किया। वे इत्मीनान से गपशप करते रहे और माहौल बेहद सौहार्दपूर्ण लगा। वरिष्ठ भाई, इस समय जून मेंगचेन ने पुकारा। आदित्य उसकी ओर मुड़ा। केवल यहीं पर जून मेंगचेन ने अपना वॉइस ओवर ट्रांसमिट किया। वरिष्ठ भाई, क्या आपको डोंगशेंग टिंग और डीपफ्लिन से कोई शिकायत है? इससे पहले डीपफ्लिन इमॉर्टल किंग ने पहले ही संकेत दे दिया था कि आपकी किस्मत में कभी भी शीर्ष तीन में शामिल नहीं होना तय है। साथ ही शुरुआत से ही यह डोंगशेंग टिंग अत्यधिक रहा है, विनम्र एक मुस्कुराते हुए बाघ की तरह जो आपके अनजान होने पर आप पर झपटने की योजना बनाता है। मुझे आश्चर्य है कि क्या वह अगले दौर में जानबूझकर आपको निशाना बनाएगा। आदित्य की आँखों में रोशनी चमक उठी, उसे उम्मीद नहीं थी कि जून मेंगचेन ऐसा सोचेगा। डोंगशेंग टिंग के पहले के शब्दों के अनुसार परीक्षण के तीन दौर होंगे और केवल अंतिम दौर में सीधा मुकाबला होगा। इन परीक्षणों के नियम डोंगशेंग टिंग द्वारा निर्धारित किए गए हैं और वास्तव में एक संभावना थी कि डोंगशेंग टिंग जानबूझकर उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। मेंगचेन, अगर वह लोगों को निशाना बनाना चाहता है तो हम तीनों को जानबूझकर निशाना बनाया जा सकता है। जो भी आएगा मैं उसे रोक दूँगा, अपना सर्वश्रेष्ठ कर रहा हूँ। भले ही वे परीक्षण के सबसे महत्वपूर्ण दौर के दौरान जानबूझकर हमें निशाना बनाना चाहते हैं, अंतिम दौर का सीधा मुकाबला, ऐसा करना उनके लिए असंभव होगा, आदित्य ने जवाब दिया। जून मेंगचेन ने सिर हिलाया, अगर वे वास्तव में अंधेरे में कुछ करने की कोशिश करते हैं तो हम इतनी परेशानी पैदा करेंगे कि आसमान और धरती भी पलट जाएँ। उन तीनों ने चुपचाप बातचीत की, लेकिन इस समय डोंगशेंग टिंग की आवाज सुनाई दी, हर कोई परीक्षण के दौर के नियम निर्धारित किए गए हैं। पहला दौर ड्रीम दानव राजा द्वारा प्रशासित किया जाएगा। अब क्या दस प्रतिभागी आगे बढ़ सकते हैं लड़ाई के मंच पर? उनकी बातें सुनकर क्रमशः शीर्ष दस मंच पर चढ़ गए और विभिन्न स्थानों पर खड़े हो गए। स्वप्न दानव राजा अभी भी सो रहा था, जैसे कि वह अमर भोज के माध्यम से एक बार भी नहीं उठा था। यह परीक्षण वरिष्ठ ड्रीम डेमन किंग द्वारा प्रशासित किया जाएगा। जो भी सबसे लंबे समय तक कायम रहेगा, उसे सर्वोच्च स्थान दिया जाएगा। स्वाभाविक रूप से यह केवल पहले दौर की रैंकिंग है। दूसरे और तीसरे दौर के परीक्षण के लिए भी एक रैंकिंग सूची होगी। और परीक्षण के तीनों दौर समाप्त होने के बाद हम परिणामों को सारणीबद्ध करेंगे, डोंगशेंग टिंग बोले। उसके बाद वह ड्रीम दानव राजा की ओर मुड़ा, वरिष्ठ, अब आप आगे बढ़ सकते हैं। किसी भी संकेत के संकेत या आभा के किसी भी उतार चढ़ाव के साथ मंच पर मौजूद दस प्रतिभागियों ने अपने परिवेश को बदलते हुए महसूस किया।
एक क्षण बाद वे युद्ध मंच के शीर्ष पर नहीं थे। ड्रीमस्केप आदित्य का चेहरा सख्त हो गया। अभी उसका परिवेश असीम विशाल क्षेत्र था। उसे ड्रीम डेमन किंग के ड्रीमस्केप में लाया गया। आदित्य ने अपने परिवेश पर ध्यान दिया और इस ड्रीमस्केप में उनके अलावा कोई अन्य व्यक्ति नहीं था। उन्हें एक पत्थर का मंच मिला और ध्यान में अपनी आँखें बंद करके पालथी मारकर बैठ गए। माहौल इतना शांत था कि यह भयानक था। भीतर किसी अन्य जीवन रूप के कोई संकेत नहीं थे। यह ऐसा था मानो केवल वही इस सपनों के दृश्य में अलग थलग था। लगता था काफ़ी समय बीत गया। आदित्य की मनस्थिति शांत रही, उसने इस बात की परवाह नहीं की कि क्या हो रहा है और चुपचाप वहीं बैठा रहा। लेकिन इसी क्षण उनकी आँखें खुल गईं। उसके सामने एक महिला सिलहुट दिखाई दी। इस सिलहुट को केवल निर्दोष के रूप में वर्णित किया जा सकता है। वह एक बर्फ़ के पहाड़ के ऊपर एक हिम कमल के समान थी और उसकी आँखें जो अब ठीक उसे घूर रही थीं, नीले आकाश की तरह स्पष्ट थीं। किंगर आदित्य बड़बड़ाया, उसके सामने दिखाई देने वाले सिलहुट को घूर रहा था। आप अच्छी तरह से कर रहे हैं? किंगेर की अभिव्यक्ति भी बदल गई क्योंकि उसके चेहरे पर एक आत्मा को झकझोर देने वाली और मंत्रमुग्ध कर देने वाली मुस्कान आ गई। यह सिर्फ़ एक सपना है, आपके लिए यहाँ आना कैसे संभव है? आदित्य ने खुद का मज़ाक उड़ाया लेकिन उन्होंने वास्तव में किंगेर के लिए बहुत कुछ किया। यहाँ तक सोचने पर उसके होठों पर एक मुस्कान आ गई, उसके और किंगेर के बीच की यादों के कई दृश्य उसके दिमाग में कौंध गए, सेलेस्टियल लेक पैलेस में समय से लेकर अंत तक। थोड़ा थोड़ा करके सब कुछ सामने आ गया, उसकी दृष्टि के सामने प्रकट हो गया। मानो आदित्य उसकी यादों में दबे हुए थे और उसकी आँखों में लालसा झलक रही थी। यह जगह ड्रीम डेमन किंग द्वारा बनाई गई एक ड्रीमस्केप है। वास्तव में मेरे पास अपने दिमाग और दिल को स्थिर करने का कोई तरीका नहीं था, आदित्य ने चुपचाप सोचा। उसने पाया कि अब वह पहले खुले क्षेत्र में नहीं था, बल्कि वह अपनी यादों में खो गया था। उसकी और किंगेर की ये यादें एक सपने की तरह थीं, जो वर्तमान में दृश्य दर दृश्य खेल रही थीं। अचानक आदित्य को बहुत पसीना आया और उसकी पीठ से ठंडा पसीना टपकने लगा। उन्होंने स्वप्न ऊर्जा की भी खेती की और उन्हें पता चला कि अभी यह सपना दानव राजा द्वारा बनाया गया सपना नहीं था, बल्कि यह उनका अपना सपना था। ड्रीम दानव किंग अपने सपने को पढ़ रहा था, उसकी यादों में ताकझांक कर रहा था। नहीं, आदित्य ने सभी विचलित करने वाले विचारों को त्यागते हुए अपने मन और हृदय पर पहरा दिया, लेकिन फिर भी उन्होंने पाया कि एक के बाद एक दृश्य चलते रहते हैं। इस बार यह केवल किंगेर के साथ उनकी यादें ही नहीं, बल्कि उनके बारे में सब कुछ भी था। बाहर के लोगों को पता नहीं था कि उसके साथ क्या हो रहा है। सभी दस प्रतिभागी बिना हिले मंच पर बैठे रहे और ड्रीम डेमन किंग शुरू से ही अपने स्थान से कभी नहीं हिले। डोंगशेंग टिंग की निगाह प्रतिभागियों पर पड़ी, जो अंधेरे में मशाल की तरह टिमटिमा रही थी। अब से अधिक बार जब भी वह आदित्य पर उतरता, उसकी निगाहें तीखेपन से चमक उठती। ड्रीम दानव राजा किस प्रकार का पात्र था? वह सपनों में एक राजा था और अस्पष्ट और शक्तिशाली स्वप्न कानून ऊर्जा को नियंत्रित करता था, आसानी से दूसरे के सपनों में प्रवेश करने में सक्षम था। सपनों की उत्पत्ति कहाँ से हुई? स्वाभाविक रूप से सपने किसी के अवचेतन से उत्पन्न होते हैं।
ड्रीम दानव किंग दूसरों के अवचेतन में झांकने के लिए बनाए गए ड्रीमस्केप का उपयोग करने में सक्षम था, उनकी सबसे महत्वपूर्ण यादों में झांक कर। आदित्य के चेतना के समुद्र की गहराई में स्वाभाविक रूप से उनकी सबसे कीमती यादें थीं। इस समय आदित्य की आभा तेज़ी से बाहर निकल रही थी, जिससे एक भयानक तूफ़ान प्रकट हुआ और मंच पर फूट पड़ा। उनके द्वारा किए गए हंगामे ने कई दर्शकों को चौंका दिया क्योंकि वे सभी उनकी दिशा की ओर देखने लगे। ड्रीमस्केप के भीतर आदित्य इससे बाहर निकलना चाहता था। उसने अपने मन और हृदय को स्थिर किया और ड्रीम दानव राजा को अपनी यादों को पढ़ने की अनुमति नहीं दी। लेकिन ऐसा लगा जैसे वह एक अस्पष्ट और रहस्यमय कानून ऊर्जा द्वारा नियंत्रित किया गया था, उसे मुक्त नहीं होने दे रहा था। किंगचेंग की यादें सामने आईं, ऐसा लग रहा था जैसे वह कणकण की दुनिया में उसे अपना इंतज़ार करते हुए देख रहा हो। वह संपूर्ण चेहरा जिसकी आँखें शरद ऋतु के पानी की तरह निर्मल थीं, जिसमें असीम लालसा थी, जो उसके लौटने की प्रतीक्षा कर रही थी। मेडिसिन सॉवरेन मो किंगचेंग के पास खड़ी थी, उसे सांत्वना दे रही थी। ये सब केवल उसके अपने विचार थे, जो उसकी चेतना के समुद्र में गहरे दबे हुए थे। फिर भी उन्हें ड्रीम डेमन किंग के ड्रीमस्केप की प्रकृति के कारण खेलने के लिए मजबूर होना पड़ा। जितना अधिक वह अपनी यादों के बारे में याद करता है, उतनी ही गहरी उसके बारे में ड्रीम दानव किंग की समझ होगी, क्योंकि उसकी अधिक से अधिक यादें खुले में प्रदर्शित होंगी। अतुलनीय रूप से क्रोधित। अभी आदित्य का दिमाग दो हिस्सों में बटता नज़र आ रहा था। उसके एक हिस्से ने संघर्ष किया और मुक्त होने की पूरी कोशिश की। वह स्पष्टवादी थे, लेकिन उसका दूसरा हिस्सा उसके काबू में नहीं लग रहा था। नाली का कीड़ा आदित्य मन ही मन क्रोध से दहाड़ा। क्या यह सचमुच एक परीक्षा थी? यह स्पष्ट रूप से उनकी यादों में झाँक रहा था। तार्कीय मार्शल काश्तकारों के लिए यह एक बड़ी वर्जना थी, किसी को भी दूसरों की यादों में झांकने की अनुमति नहीं है, क्योंकि हर किसी के अपने रहस्य होते हैं। एक बार यह वर्जित हो जाने के बाद एक अत्यंत गहरी घृणा निश्चित रूप से बन जाएगी। अत आत्मा की खोज में निपुण लोगों के लिए कोई भी उनका मित्र बनने को तैयार नहीं था। वे सभी अस्तित्व हैं जिनसे हर किसी ने परहेज किया था। हालाँकि यह ड्रीम डेमन किंग स्पष्ट रूप से एक परीक्षण के बहाने खोज रहा था और अपनी यादों में झाँक रहा था। उनकी यादें एक के बाद एक खेलती गईं। उन्होंने अपने परिजनों और करीबी दोस्तों के बारे में सोचा जो उनके कणकण की दुनिया में वापस आ गए थे। उसके पालक पिता किन चुआन और ये क्विंगयुन हैं। उनकी बहन किन याओ, उनकी वरिष्ठ प्रशिक्षु बहन लुओ हुआन, उनकी शिक्षिका मस्टैंग। साथ ही फैटी फैन ले और ओलुयांग कुआंगशेंग के विचार भी सामने आए। मैं इसे जारी नहीं रख सकता, आदित्य का स्पष्ट स्वयं एक विशाल क्रोध में दहाड़ रहा था। उसके बाद एक प्रभावशाली व्यक्ति उनके सामने प्रकट हुआ। इस आकृति ने उसके चेहरे पर मुस्कान के साथ उसकी ओर देखा, फिर भी उसका आकार इतना विशाल था कि उसका सिर आकाश को छू गया। अर्घ, मेरे दिमाग से बकवास निकालो। सफ़ेद रंग की मोमबत्ती की लपटें प्रज्वलित, उसके पूरे शरीर के चारों ओर घूमती हुई, तेज और तेज होती हुई, उसके दिल को रोशन करती हुई।
देखते ही देखते उसका पूरा शरीर आग की लपटों में घिर गया। जैसे ही आदित्य की आँखें फटी की फटी रह गईं, एक पृथ्वी टूटने वाली गर्जना ने युद्ध मंच को गड़गड़ा दिया। प्रभाव के कारण उसे कुछ कदम पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा, लेकिन वह पहले ही जाग चुका था। इस समय दर्शकों की अनगिनत निगाहें आदित्य पर उतरीं। डोंगशिंग टिंग का चेहरा सामान्य जैसा था, लेकिन उनकी आँखों में तेज झलक रहा था। दीपफ्लेम अमर राजा के लिए उसके होठों पर एक ठंडी मुस्कान थी। शीर्ष तीन रैंक। क्या इस लड़के को वास्तव में विश्वास था कि वह शीर्ष तीन में से एक बन पाएगा? केवल एक मूर्ख का सपना। आदित्य अपनी कल्पना में खोया हुआ है। इस बात की परवाह किए बिना कि वह ईमानदारी से यहाँ है, पूर्वी साधु अमर संप्रदाय में प्रवेश करने का अवसर तलाशना चाहता है या नहीं, डोंगशिंग टिंग ने उसे कभी भी शीर्ष तीन का हिस्सा नहीं बनने दिया। डोंगशिंग टिंग के लिए वह परीक्षण के सच्चे नियंत्रक थे। हालाँकि उन्होंने अमर राजाओं और राजकुमारी ग्लेस की राय मांगी, फिर भी वे सब कुछ के नियंत्रक थे। पहला स्वर्ग जो चुना नहीं जा सका, वह आदित्य है, जो क्लाउड प्रीफेक्चर के सत्ताईसवें स्थान पर है। हालाँकि उसकी युद्धक क्षमता ज़बरदस्त है, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि वह इस परीक्षण के दौरान दस में से असफल होने वाला पहला व्यक्ति होगा। एक अमर राजा ने आह भरी। ड्रीम डेमन किंग द्वारा प्रशासित परीक्षण प्रतिभागियों की इच्छा और स्वभाव का परीक्षण करेगा। कभी कभी मज़बूत युद्ध कौशल वाले लोगों के लिए इसका मतलब यह नहीं है कि उनकी इच्छा और दृढ़ संकल्प उत्कृष्ट होगा। इसके अलावा कोई कमज़ोर नहीं है, शेष दस वे सभी बहुत शक्तिशाली हैं। यह केवल सामान्य है अगर आदित्य सबसे पहले बने रहने में विफल रहता है, किसी ने जोड़ा। आदित्य को नीचे गिराने के लिए इतनी जल्दी मत करो, डोंगशिंग टिंग मुस्कुराया, जैसे वह आदित्य की ओर से बोल रहा हो। युद्ध के मंच पर आदित्य को घूरते हुए राजकुमारी ग्लेस की खूबसूरत आँखें एक अजीब रोशनी से झिलमिला उठीं। उसके फैसले के अनुसार आदित्य को सही तरीके से कायम रहने में असफल होने वाला पहला नहीं होना चाहिए। यह युवक बेहद धैर्यवान था और उसकी इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प असाधारण स्वभाव के साथ दृढ़ होना चाहिए। यहाँ तक कि अगर वह इन पहलुओं में सबसे उत्कृष्ट नहीं था, तब भी उसे इस दौर में असफल होने वाला पहला नहीं होना चाहिए। यह सोचने पर राजकुमारी ग्लेज ने सोते हुए स्वप्न दानव राजा के साथ साथ विभिन्न अमर राजाओं पर एक गहरी नज़र डाली, जो एक दूसरे से बात कर रहे थे। वे सभी अब भी हंस रहे थे जब वे बातें कर रहे थे, जैसे कि उनमें से किसी ने भी कुछ अजीब नहीं खोजा हो। ये नज़ारा सामान्य लग रहा था, लेकिन क्या सच में उन्हें कुछ पता नहीं था। जारी रखने में विफल, टिके रहने में नाकाम रहने की वजह से आदित्य ड्रीमस्केप से बाहर हो गए। सबसे अधिक संभावना है उन्होंने संघर्ष किया और अपनी इच्छा से मुक्त हो गए। आदित्य मंच के ऊपर खड़ा हो गया और अपने आसपास देखने लगा। अन्य नौ प्रतिभागी अभी भी ड्रीमस्केप में थे और अभी तक बाहर नहीं निकले थे। जैसे ही उसने ड्रीम दानव किंग को देखा, उसकी आँखें गुस्से की आग से चमक उठीं। हालाँकि उन्होंने कुछ नहीं कहा।
वह क्या कह सकता था कि उसे एक अनुचित उपचार मिला? यह स्थान पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय था और स्वप्न दानव राजा इस परीक्षा के प्रशासक थे। उसे अपने दावों का खंडन करने के लिए केवल एक आकस्मिक बहाना खोजने की ज़रूरत थी और आदित्य क्या कर सकता था? हो सकता है दोंगशेंग टिंग ने परीक्षण के इस दौर को जानबूझकर उसे विफल करने के लिए सेट किया, जिससे उसे खंडन करने का कोई अवसर नहीं मिला। यदि वह खंडन करने की कोशिश करता है तो अमर राजाओं को यह महसूस होगा कि उसका स्वभावहीन था, यहाँ तक कि अपनी स्वयं की अपर्याप्तता के कारण परीक्षा में विफल होने के बाद भी प्रशासक को दोष देना चाहते थे। डोंगशेंग टिंग उसे बता रहे थे कि यह किसका क्षेत्र है। दीपफ्लेम अमर राजा के शब्द एक बार फिर उसके दिमाग में गूंज उठे। कुछ अंत पहले से ही नियत हैं, लेकिन वास्तव में क्या यह अंत नियति में है और वह इसे जरा भी नहीं बदल सकता है। आदित्य ने अपनी आँखें बंद कर लीं और बिना कुछ बोले मंच पर पालथी मारकर बैठ गया। वह लंबे समय से तैयार था कि उसे जानबूझकर निशाना बनाया जाएगा। और इसलिए वह और क्या कह सकता था। चलिए फिर अंत देखते हैं। अन्य की परीक्षा जारी रही। समय बीतता गया। किंता ड्रीमस्केप से बाहर निकलने वाली दूसरी महिला थी। उनके बाद जी किंगजुआन थे। जब वह उठी तो वह हाँफ रही थी। एक गहरी सांस लेते हुए उसने अपने दिल और दिमाग को स्थिर किया। यह देखकर कि आदित्य भी पहले ही जाग चुका था, उसकी आँखों में आश्चर्य की एक झलक चमक उठी। उसने फिर अपनी आवाज आदित्य को प्रेषित की, तुमने ड्रीमस्केप में क्या देखा? वह मेरी यादें चुराने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मैंने संघर्ष किया और खुद को जगाने के लिए मजबूर किया। आदित्य ने जी किंगजुआन से कुछ भी नहीं छुपाया। उसने फिर पूछा, तुम्हारे बारे में क्या? एक भयानक दुःस्वप्न। उसने मेरी चेतना को उन चीजों के लिए परिमार्जित किया जिनसे मैं सबसे ज्यादा डरता था और उन्हें मेरे खिलाफ इस्तेमाल करता था, जी किंगजुआन ने उत्तर दिया। तो यह ड्रीम डेमन किंग हम सभी दस का परीक्षण करने के लिए विभिन्न तरीकों का उपयोग करता है। कठिनाई की डिग्री स्वाभाविक रूप से पूरी तरह से अलग थी क्योंकि यह उसके द्वारा स्वतंत्र रूप से तय की जा सकती थी। वास्तव में वह रैंकिंग भी निर्धारित कर सकता था। आदित्य ने ठंडेपन से अपनी आवाज का संचार किया। जी किंगजुआन भी अपने दिल की बात समझ गया। यदि परीक्षण के इन अंतिम तीन दौरों के दौरान कुछ छिपा हुआ अनुचित व्यवहार हुआ तो इस पर किसे संदेह होगा? और इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि इसकी जांच कौन करेगा? ये कियानचेन बाहर निकलने वाली चौथी थी और उसके बाद जून मेंगचेन पांचवीं थी। वरिष्ठ भाई, वरिष्ठ बहन क्विंगक्सुआन, आपकी रैंकिंग क्या है? जून मेंगचेन ने जैसे ही पूछा, सीधे अपनी आवाज उन तक पहुंचाई। मैं पीछे से तीसरा हूं, जी किंगजुआन ने उत्तर दिया। मैं पीछे से पहला हूं, आदित्य ने जवाब दिया। उन दोनों के शब्दों के कारण जून मेंगचेन की आंखें सिकुड़ गईं क्योंकि उनका चेहरा भद्दा हो गया था। ये तीन साथी संप्रदाय के सदस्य पहले इतने उत्कृष्ट थे, लेकिन शीर्ष दस के लिए परीक्षण पर वे कुछ हद तक गिर गए। उनमें से सभी दस बहुत मजबूत हैं, प्रत्येक अलग अलग पहलुओं पर उत्कृष्ट हैं, भोज में एक अमर राजा ने टिप्पणी की। वास्तव में आदित्य और उनके साथी संप्रदाय के सदस्यों को नीचे के पांच में स्थान दिया गया। ऐसा प्रदर्शन वास्तव में उनके पहले के प्रदर्शन की तुलना में कमजोर था। और उसके बाद मोवेन बाहर निकलने वाले छठे, रूथलेस सातवें और फेदर किंग आठवें थे। जैसा कि गुसुतियान की और असंख्य अवतारों के अमर राजा हुआ ताइक्सू के व्यक्तिगत शिष्य से अपेक्षा की जाती है।
उनकी इच्छाएँ और स्वभाव दोनों असाधारण हैं। दर्शकों ने सभी की प्रशंसा की क्योंकि उन्होंने देखा कि गुसुतियान की और हुआ ताइक्सू दोनों शेष दो थे। असंख्य अवतार, आपका शिष्य वास्तव में उत्कृष्ट है। कुछ अमर राजा मुड़े और असंख्य अवतार अमर राजा को देखकर मुस्कुराए। उसके चेहरे पर मुस्कान थी। इस परीक्षण में यदि सभी प्रतिभागियों के लिए परिस्थितियाँ समान थीं, तो उनका मानना था कि हुआ ताइशु निश्चित रूप से पहले स्थान पर होगी। लेकिन इसी वक्त हुआ ताइशु की आँखें अचानक खुल गईं। असंख्य अवतार अमर राजा कुछ हैरान होने के अलावा और कुछ नहीं कर सका, लेकिन उसने जल्दी से अपने मन की स्थिति को समायोजित कर लिया। यह समझ में आता है, यह बहुत उपयुक्त नहीं होगा यदि पूर्वी संत अमर सम्राट के लिए शिष्यों की भर्ती के लिए तैयार की गई इस परीक्षा में उनके शिष्य को प्रथम स्थान दिया जाए। गुसुतियान की जागने वाले आखिरी व्यक्ति थे। सभी दस प्रतिभागियों ने ड्रीमस्केप को छोड़ दिया था। स्वप्न दानव राजा अभी भी गहरी नींद में था, जैसे कि पहले जो हुआ उसका उससे कोई लेना देना नहीं था। मदद करने के लिए सीनियर ड्रीम दानव को बहुत बहुत धन्यवाद, डोंगशेंग टिंग मुस्कुराया। फिर उन्होंने मंच पर दस प्रतिभागियों पर नजर डाली और स्पष्ट स्वर में बोले, हर कोई, आप सभी परीक्षण के दौरान इतने लंबे समय तक बने रहने के लिए वास्तव में उत्कृष्ट हैं। यह विशेष रूप से गुसुतियान की, हुआ ताइक्सू, फेदर किंग और रूथलेस के लिए ऐसा है। बहुत बढ़िया। स्वाभाविक रूप से उन प्रतिभाओं के लिए जो इस परीक्षा के लिए सबसे नीचे स्थान पर रहीं, निराश न हो, डोंगशेंग टिंग ने मुस्कुराते हुए आदित्य की ओर देखते हुए कहा। इसके बाद परीक्षण के दो और दौर बाकी हैं और जब तक आपका प्रदर्शन उत्कृष्ट है तब तक आपके पास शीर्ष तीन के लिए लड़ने का मौका है। विभिन्न अमर राजा वरिष्ठ सभी आपके प्रदर्शन का आकलन करेंगे। दस प्रतिभागियों ने कुछ नहीं कहा। आदित्य ने डोंगशेंग टिंग के खूबसूरत दिखने वाले चेहरे पर एक नजर डाली। उन्होंने शिष्टता का परिचय दिया और स्वाभाविक रूप से व्यवहार किया, कोई संकेत नहीं दिखा। अब मैं सार्वजनिक रूप से पहले दौर की रैंकिंग की घोषणा करूंगा। नंबर एक गुसुतियान की, दो हुआ ताइक्सू, तीन फेदर किंग, चार रूथलेस, पांच मो वेन, छह जून मेंगचेन, सात ये कियानचेन, आठ जी किंग जुआन, नौ किंग टा, दस आदित्य। डोंगशेंग टिंग ने परीक्षण के पहले दौर की रैंकिंग की घोषणा करते हुए बात की। इस दौर में आदित्य सीधे अंतिम स्थान पर थे। दीपफ्लेम अमर राजा की आंखें टिमटिमा उठीं, आदित्य की ओर झपटी। अंतिम स्थान पर महामहिम डोंगशेंग टिंग वास्तव में काफी निर्मम थे। ऐसे में आदित्य अब भी स्थिति को कैसे पलट सकता है? शीर्ष तीन में आना चाहते हैं? बस सपने देखना जारी रखो। डोंगशेंग टिंग मुस्कुरा रहे थे, एक शालीन व्यवहार दिखा रहे थे। उन्होंने मंच पर प्रतिभागियों को देखा और जारी रखा, पहले दौर की रैंकिंग का उपयोग अंतिम रैंकिंग निर्धारित करने के लिए नहीं किया जा सकता है। इसके बाद सभी को अभी भी अधिक प्रयास करने और शीर्ष तीन पदों के लिए संघर्ष करने की आवश्यकता है। क्या मैं एक सुझाव दे सकता हूं? इसी दौरान मंच से एक आवाज आई। सभी ने अपना ध्यान खींचा जो बोला और वह कोई और नहीं बल्कि जून मेंगचेन थे। डोंगशेंग टिंग ने जून मेंगचेन को देखा और मुस्कुराया, बिल्कुल। दूसरे दौर के लिए क्या चीजें अधिक पारदर्शी हो सकती हैं?
सभी को यह देखने की अनुमति देना कि हम सभी क्या अनुभव कर रहे हैं, जून मेंगचेन ने पूछा। उसके शब्दों से दर्शकों के चेहरों पर अजीब सी झलक दिखाई दे रही थी। उनकी बुद्धिमत्ता को देखते हुए वे स्वाभाविक रूप से समझ गए कि जून मेंगचेन के शब्दों के पीछे एक और अर्थ था। हर कोई जानता था कि जून मेंगचेन का स्वभाव बेहद चिड़चिड़ा था। फिर भी उन्होंने स्पष्ट रूप से अपने इरादे नहीं बताए। साफ था कि वह कुछ इशारा कर रहा था। पहले दौर में हमने ड्रीम डेमन किंग के ड्रीमस्केप में प्रवेश किया। मैंने अपने वरिष्ठ भाई और बहन से जांच की और महसूस किया कि हमने जो अनुभव किया वह सभी अलग अलग हैं। हालांकि यह लगभग तय है कि सीनियर ड्रीम दानव निश्चित रूप से अपना कार्य अच्छी तरह से करेंगे। इस तरह के मामले का उपयोग करने से विचलन हो सकता है, जिसके परिणामस्वरूप परिणाम गलत हो सकते हैं। वास्तव में यदि कोई इसे अशिष्टता से रखता है तो वरिष्ठ ड्रीम दानव यदि वह चाहे तो अपने लिए रैंकिंग तय कर सकता है। उसके सामने हम सभी विरोध करने का कोई तरीका नहीं है। अगर वह चाहते हैं कि हम पहले असफल हों तो हम स्वाभाविक रूप से पहले असफल होंगे। जून मेंगचेन बोला। उसकी आवाज का स्वर तेज हो गया। हालांकि उन्होंने पहले दौर के अंतिम परिणाम पर सवाल नहीं उठाया और न ही ऐसा करेंगे, क्योंकि वह समझ गया था कि चूंकि बातें हो चुकी हैं, इसलिए आगे बहस करना भी व्यर्थ होगा। इसलिए मेरा सुझाव है कि दूसरे दौर के लिए यह अधिक पारदर्शी होना बेहतर है। कम से कम हर कोई जानता होगा कि हम क्या अनुभव कर रहे हैं और विभिन्न अमर राजा न्यायाधीश भी चीजों को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। ऐसा नहीं होगा, किसी को भी अंतिम परिणाम के बारे में संदेह है। स्वाभाविक रूप से यह केवल एक सुझाव है। यह स्थान आखिरकार पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय है और आपकी महारानी वह है जो निर्णय लेती है। यह पहले से ही बहुत स्पष्ट था कि जून मेंगचेन क्या कहना चाहते थे, खासकर अपने अंतिम वाक्य के लिए। यह पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय द्वारा आयोजित एक अमर भोज है और आप डोंगशेंग टिंग इस आयोजन के नियंत्रक हैं। यदि आप छाया में चीजों को नियंत्रित करना चाहते हैं तो आप सीधे तौर पर कह सकते हैं कि आप शीर्ष तीन में से किसे चाहते हैं। मैं जून मेंगचेन की राय से सहमत हूं। मुझे आशा है कि महामहिम इस पर विचार करेंगे। जी किंगजुआन ने अपने छोटे भाई का समर्थन किया। उसका चेहरा शांत था और उसके हाव भाव से कोई नहीं बता सकता था कि वह क्या सोच रही है। मुझे भी ऐसा ही लगता है। इस समय एक स्पष्ट आवाज निकली। यह वास्तव में कोई और नहीं बल्कि मो वेन थे जिन्होंने बात की थी। कुल तीन प्रतिभागियों ने बात की है और स्वाभाविक रूप से उनके शब्दों का भार बहुत अधिक था। इसके अलावा आदित्य वास्तव में इन तीनों में से नहीं थे। लेकिन इसी वक्त एक और आवाज निकली। मुझे इसकी भी उम्मीद है। अगर मैं किन एक बार फिर से अंतिम स्थान पर हूं तो मैं भी पूरे दिल से परिणामों को स्वीकार करूंगा, आदित्य धीरे से बोला। मो वेन के रवैये ने उन्हें कुछ हद तक अचंभित कर दिया, जिसके कारण जो शुरू में कुछ भी कहने का इरादा नहीं रखते थे, उन्होंने भी बोलने के लिए कहा। कुल दस प्रतिभागियों में से चार के बोलने के साथ डोंगशेंग टिंग उनके सुझाव पर ध्यान से विचार किए बिना नहीं रह सके। चूंकि उनमें से चार ने इस सुझाव का समर्थन किया है, अगर डोंगशेंग टिंग ने अभी भी उन्हें अनदेखा किया और आगे बढ़े तो यह बहुत स्पष्ट होगा। चूंकि आप में से बहुत से लोग ऐसा महसूस करते हैं, मैं डोंगशेंग टिंग स्वाभाविक रूप से सहमत होंगे। डोंगशेंग टिंग बिना किसी झिझक के मुखर और सीधे तरीके से सहमत हुए।
पहला दौर वास्तव में प्रतिभागियों के बीच इतनी गलतफहमी का कारण बना। मुझे माफी मांगनी होगी क्योंकि मैंने इसे अनदेखा कर दिया है। आप सभी दस उत्कृष्ट पात्र हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी भव्यता का परिचय दे रहे हैं। यह देखते हुए कि आप सभी को अपने आप में कितना विश्वास है, वे यदि चीजें पर्याप्त रूप से पारदर्शी नहीं हैं तो निश्चित रूप से नीचे के कुछ लोग रैंकिंग को स्वीकार नहीं करेंगे। जब पहले दौर के लिए नियम निर्धारित किए गए थे तो मुझे अधिक सतर्क रहना चाहिए था। डोंगशिंग टिंग ने बात की, जिस तरह से उन्होंने अपने वाक्यों को वाक्यांशित किया, ऐसा लगा कि यह आदित्य और अन्य लोग हैं जो अपनी कम रैंकिंग के कारण परेशानी पैदा करना चाहते हैं। यह डोंगशिंग टिंग कितना अच्छा अभिनेता था, केवल कुछ वाक्यों की सहायता से ज्वार को बदल दिया। चिंता मत करो, दूसरा दौर निश्चित रूप से काफी पारदर्शी होगा। डोंगशिंग टिंग ने अपना हाथ हिलाया और जारी रखा, शैतान की मूर्ति स्थापित करो। जैसे ही उनकी आवाज की आवाज फीकी पड़ी, बगल में कुछ विशेषज्ञ दिखाई दिए। वे एक शैतान की विशाल मूर्ति को घसीटते हुए युद्ध मंच की ओर बढ़े। यह शैतान की मूर्ति अत्यंत भयानक थी, जिसके भीतर एक तीव्र शक्तिशाली इच्छा शक्ति थी। इसके तीन सिर और छह भुजाएं हैं। इसकी छह आंखों ने 360 डिग्री की दृष्टि प्रदान की और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई कहाँ खड़ा है, शैतान की आंखें आसानी से उनका पता लगा सकती हैं। जब प्रतिभागियों की आंखें शैतान की मूर्ति की आंखों से मेल खाने लगीं तो उन्हें तुरंत एक भयानक सर्पिल महसूस हुआ जो उन्हें अपने भीतर खींच रहा था। वे काली काली आंखें मानो उन्हें निगल जाना चाहती थीं। अपनी चेतना में उन्होंने भयानक शैतानों को अपनी ओर दौड़ते हुए देखा, जो एक कुचलने वाली शक्ति को बाहर निकाल रहे थे जिसने उनके दिमाग को झकझोर कर रख दिया था। इससे प्रतिभागियों के चेहरे सख्त हो गए क्योंकि उन्होंने अपने दिमाग की रक्षा करते हुए जल्दबाजी में अपनी निगाहें फेर लीं। यह शैतान की मूर्ति अत्यंत विचित्र है, प्रतिभागियों का दिल पसीज गया। उन विशेषज्ञों ने मूर्ति को घसीटा और युद्धमंच के ठीक केंद्र में रखते हुए इसे ऊपर ले गए। आदित्य और अन्य प्रतिभागियों ने पहले ही इस मूर्ति की विचित्रता को देखा जब उन्होंने इस पर अपनी नजरें जमाईं। इस शैतान मूर्ति में एक भयानक इच्छा शक्ति थी जो दूसरों के दिमाग पर हमला कर सकती थी। प्रतिमा को ऊपर ले जाने के बाद इसे स्थानांतरित करने के लिए जिम्मेदार विशेषज्ञ तुरंत पीछे हट गए। डोंगशिंग टिंग ने फिर कहा, दूसरा दौर बेहद सरल है। इस शैतान की मूर्ति में एक भयानक इच्छा शक्ति है जो इसके भीतर हमला करने में सक्षम है। आप सभी शैतान की मूर्ति को घेरेंगे और उसके चारों ओर घूमेंगे और उसके साथ नजरें मिलाएंगे। वे जो पहले अपनी निगाहें घुमाते हैं उसे अंतिम स्थान दिया जाएगा और जो सबसे लंबे समय तक कायम रह सकता है उसे पहले स्थान पर रखा जाएगा। मुझे यकीन है कि यह दूसरा दौर काफी पारदर्शी है। प्रतिभागियों ने बात नहीं की। डोंगशिंग टिंग ने आगे कहा, अभी आप सभी दस लोग अपनी स्थिति में खड़े होने की तैयारी करते हैं। मूर्ति के चारों ओर घूमते हैं। अभी के लिए अपनी आंखें बंद करें और जब मैं शुरू करने का संकेत दूं तो आप सभी को अपनी आंखें खोलनी होंगी और आंखों को आंखों से मिलाना होगा। मूर्ति। दस प्रतिभागियों ने डोंगशिंग टिंग के निर्देशों का पालन किया और मूर्ति के चारों ओर आंखें बंद करके खड़े होने लगे। दूसरा दौर शुरू होने वाला है। यह महत्वपूर्ण महत्व का है। आदित्य, जुन मेंगचेन और जी किंगजुआन सभी के पहले दौर के दौरान निराशाजनक परिणाम हैं।
यदि उनकी रैंकिंग इस दौर में अभी भी उतनी ही कम होती तो उनके पास कोई उम्मीद नहीं बची होती। शीर्ष तीन रैंकिंग तब उनकी नियति होगी न कि उनकी। यह पूर्वी प्रांत गुसुतियानकी से शीर्ष रैंकर की अपेक्षा के अनुरूप है। अभी उसके शीर्ष तीन रैंकों में से एक प्राप्त करने की संभावना सबसे अधिक है। उसके युद्ध कौशल पर संदेह करने की कोई आवश्यकता नहीं है और पहले दौर के दौरान परीक्षण उन्होंने शीर्ष रैंकर का स्थान भी प्राप्त किया। जब तक वह इस दूसरे दौर के लिए शीर्ष तीन में रैंक कर सकते हैं, यह लगभग तय है कि वह पूर्वी संत अमर सम्राट के व्यक्तिगत शिष्यों में से एक बन जाएँगे। उस असंख्य अवतारों के अमर राजा के व्यक्तिगत शिष्य की भी शीर्ष तीन रैंकिंग में प्रवेश करने की एक उच्च संभावना है। गुसुतियान की और उनके अलावा उच्च संभावना वाला एकमात्र पात्र फेदर किंग है। दर्शकों ने चर्चा की। इससे पहले उन सभी का मानना था कि आदित्य और जुन मेंगचेन के शीर्ष तीन का हिस्सा बनने की संभावना है। लेकिन पहले दौर ने उनका विश्वास तोड़ दिया था और उनके शीर्ष तीन में शामिल होने की संभावना लगभग शून्य हो गई थी। इस दौर पर सब कुछ निर्भर था। देखते हैं कि क्या वे स्थिति को पलट पाते हैं। शुरू करना। इस समय डोंगशेंग टिंग की आवाज़ गूंज उठी। दस प्रतिभागियों ने एक ही क्षण में अपनी आँखें खोली और शैतान की मूर्ति को घूरने लगे। जैसे ही आदित्य की आँख खुली, उसने तुरंत अपने दिल को कांपता हुआ महसूस किया। इस शैतान की मूर्ति की आँखें अजय रसातल की तरह थीं। एक ही पल में वह पूरी तरह से खींच लिया गया था। आदित्य को लगा जैसे उसकी आत्मा को दूसरे आयाम में खींच लिया गया है। वह वास्तव में उसकी इच्छा का एक अंश था, जिसे शैतान की मूर्ति की आँखों के सामने लाया जा रहा था। चारों ओर एक भयानक रसातल, खून और अंधेरे की दुनिया जैसा दिखता था। यह पूरी जगह एक शुद्धिकरण के समान थी। एक उजड़ा हुआ प्राचीन शहर, चारों ओर बिखरी हुई धरती जिसमें कई खंडित दैवीय हथियार ज़मीन में धंसे हुए हैं, जो ताज़ा खून बहा रहे थे। सिर उठाते ही आदित्य का हृदय अनायास ही कांप उठा। एक एक हज़ार मीटर लंबा शैतान उस समय उसे घूर रहा था। प्रकाश की एक चमक के साथ एक रक्त कृपाण शैतान के हाथ में आ गया, जो देखने में बेहद डरावना था। रक्त कृपाण को अचानक नीचे गिराने से पहले ऊपर उठा लिया गया था। आकाश और पृथ्वी फटे हुए प्रतीत हो रहे थे। आदित्य पीला पड़ गया, उसके पास उस हड़ताल को पूरी तरह से रोकने का कोई उपाय नहीं था। बस एक ही बार उसके दो टुकड़े करने के लिए काफ़ी था। नहीं, यह केवल मेरी इच्छा का एक टुकड़ा है। जब तक मेरी आत्मा नष्ट नहीं होती, तब तक मेरी इच्छा प्रबल रहेगी, आदित्य ने खुद बताया। जैसे ही कृपाण प्रकाश गिरा, सब कुछ गायब हो गया। आदित्य की वसीयत के शरीर के दो टुकड़े हो गए। यह ऐसा था मानो उसने अभी अभी मृत्यु के बपतिस्मा का अनुभव किया हो। बाहरी दुनिया में आदित्य का वास्तविक दुख में कराह रहा था क्योंकि उसका चेहरा कागज़ की तरह पीला पड़ गया था। उन्हें एक अलग करने वाला सिरदर्द महसूस हुआ और उन्हें एक कदम पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। लेकिन फिर भी उसकी आँखें अभी भी अटल रूप से सामने शैतान की मूर्ति की आँखों पर टिकी हुई थीं।
उन शैतानी आंखों में एक भयानक आकर्षण शक्ति थी जो आदित्य की इच्छा का एक और वार अपने अंदर खींच रही थी। आदित्य एक बार फिर रक्त और अंधकार की उस दुनिया में प्रकट हुए। शैतान राजा अभी भी उसे घूर रहा था, एक अतुलनीय भयानक और ठंडी आभा बिखेर रहा था। एक बार फिर शैतान ने अपनी हथेली को नीचे की ओर मारते हुए अपना हमला किया, जिससे पूरा आसमान काला हो गया। आदित्य भागना चाहता था, लेकिन उसे पता चला कि जहां वह भाग सकता है वहां कोई जगह नहीं है। एक पल में आदित्य को विशाल हथेली के भीतर पकड़ लिया गया और उसकी आंखों के सामने लाया गया। शैतान राजा की आंखें रसातल की तरह भयानक थीं, एक ही नजर में उसकी आत्मा में घुस गई, जिसके बाद उनकी हथेली की उंगलियां बेरहमी से भींच गईं। आदित्य पीड़ा और निराशा में दहाड़ता है क्योंकि उसके शरीर को टुकड़ों में कुचल दिया गया था, एक बार फिर मृत्यु का अनुभव कर रहा था, आखिरी से भी ज्यादा दर्दनाक तरीके से। आदित्य के असली शरीर को कुछ और कदम पीछे धकेल दिया गया। उसके होठों से दुख की कराह निकल गई क्योंकि उसका चेहरा और भी पीला पड़ गया था। उन्होंने ही नहीं, आसपास के अन्य लोगों ने भी इसी तरह की प्रतिक्रिया दिखाई। बस इतना था कि आदित्य की प्रतिक्रियाएं दूसरों की तुलना में कहीं अधिक तीव्र थीं। दरअसल आदित्य की आंखें पहले ही लाल हो चुकी थीं। हालांकि उसने अभी भी आगे की मूर्ति पर अपनी आंखें गड़ा रखी थीं। एक बार फिर उसकी इच्छा की एक बूंद भीतर खींची गई। उसके पास विरोध करने का कोई उपाय नहीं था। क्या ऐसा हो सकता है कि इस आदित्य की इच्छा में वास्तव में कमी है? इससे पहले वह पहले ही अंतिम स्थान पर था और अब दूसरे टेस्ट में प्रतिभागियों में उसकी प्रतिक्रिया सबसे बड़ी थी, एक अमर राजा ने कहा। हालांकि उन सर्वोच्च स्तर के अमर राजाओं जैसे अमर अमर राजा और असंख्य अवतार अमर राजा के लिए वे सभी कुछ संदेह कर रहे थे। इतने सालों पहले उन्होंने देखा था कि आदित्य की इच्छा कितनी दृढ़ थी। हालांकि मंच पर सभी प्रतिभागी बहुत शक्तिशाली थे, सही में उन्हें उनमें से सबसे कमजोर नहीं होना चाहिए। हालांकि सच्चाई उनकी आंखों के सामने थी। सभी प्रतिभागियों को पूरी तरह से एक ही चीज का सामना करना पड़ रहा था। आदित्य कोई अपवाद नहीं था। शुरू से अब तक बाई वुया हमेशा की तरह शांत थी। उन्होंने कुछ नहीं कहा और एक तटस्थ पर्यवेक्षक की तरह थे। हालांकि श्वेत वस्त्र अमर राजा बाहर से शांत दिख रहा था, लेकिन स्वाभाविक रूप से लहरें उसके दिल को हिला रही थीं। इस परीक्षा ने वास्तव में तीन युवा साथियों के लिए चीजों को कठिन बना दिया था। यह स्पष्ट था कि डोंगशेंग टिंग उन्हें शीर्ष तीन रैंकर्स नहीं बनने देंगे। उस शैतान की मूर्ति पर एक गहरी नजर डालते हुए बाई वुया के पास पूरी तरह से यह मानने का एक कारण था कि इस शैतान की मूर्ति के भीतर की इच्छा विचित्र थी। ऐसा लगभग महसूस हुआ कि इच्छा किसी के द्वारा जानबूझकर नियंत्रित की जा रही थी। आदित्य की वसीयत को तीसरी बार खूनी दुनिया में लाया गया। शैतान राजा की आंखें बर्फ की ठंडी थीं, आदित्य को घूरते हुए जैसे उसके हाथों में फिर से खून की कृपाण आ गई हो। आदित्य ने ठंडेपन से निगाहें फेर लीं। उसकी आंखों में एक भयानक दृढ़ता भरी हुई थी जब वह एक हिमाच्छादित स्वर में बोला, तुमने मेरी इच्छा को नष्ट करना मेरे जीवन को नष्ट करने के समान है, जिससे मेरी चेतना का समुद्र क्षतिग्रस्त हो गया है, आसानी से मुझे वापस मजबूर कर रहा है। मुझे अपनी आंखें बंद करने की इच्छा है और नहीं शैतान की मूर्ति की आंखों से मेल खा। उसकी आवाज बर्फ की तरह थी। जब उसकी इच्छा मूर्ति में प्रवेश कर गई तो शैतान राजा ने उसे तुरंत नष्ट कर दिया। आप मुझे एक ही वार के साथ वापस जाने के लिए मजबूर करना चाहते हैं जिससे मेरी रैंकिंग अंतिम हो जाए।
आप वास्तव में कौन हैं? आदित्य ने प्रश्न किया। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, एक भयानक आभा ने शैतान राजा को बाहर निकाल दिया। इसने कोई जवाब नहीं दिया। इसने चुपचाप वापस आदित्य की ओर देखा क्योंकि उसने एक और स्ट्राइक काट दी थी। सीटी की आवाज़ हवा में गूंज रही थी, जैसे आदित्य की एक भुजा टूट गई थी। वह अतुलनीय दर्द में था, क्योंकि खून बह रहा था और उसके पैरों के चारों ओर जमा हो गया था। वास्तव में यह किसी के द्वारा नियंत्रित किया जाएगा, आदित्य ने सिर उठाकर शैतान राजा को देखा। इससे पहले वह केवल शंकालु था, लेकिन अभी वह पहले से ही पूरी तरह से आश्वस्त हो सकता था। मूर्ति के भीतर उस शैतान राजा की अपनी चेतना थी, या वह वैसा काम नहीं करेगा जैसा उसने किया था। आदित्य की इच्छा एक बार फिर रक्त संसार में लाई गई। यह उसकी इच्छा का एक अंश होने के बावजूद वह अभी भी अपनी सभी इंद्रियों पर अधिकार रखता था। इस तरह के वध का उद्देश्य आदित्य को दर्द और पीड़ा के बीच संघर्ष करना था, यह चाहते हुए कि वह आत्मा में पराजित हो जाए, जिसके परिणामस्वरूप उसे समाप्त कर दिया जाए। फिर भी एक और कृपाण की किरण नीचे गिर गई, जिससे उसकी बची हुई भुजा दूर हो गई। फिर भी वह वहीं खड़ा रहा। उसका पूरा शरीर दर्द से छटपटा रहा था, लेकिन उसकी निगाहें अभी भी बेरहमी से आगे शैतान राजा पर टिकी हुई थीं। जैसे ही कृपाण की किरण सीधे आदित्य के सिर में घुसी, खून की रोशनी चमक उठी, जैसे कि शैतान राजा जानबूझकर अपनी मौत को घसीटने के लिए ऐसा कर रहा हो, आदित्य की इच्छा को तोड़ना चाहता हो। मंच पर आदित्य का असली शरीर दर्द से कराहते हुए सिहर उठा। उसके होठों से ताजा खून टपक रहा था क्योंकि उसका चेहरा कागज से ज्यादा पीला था। कुछ कदम पीछे की ओर ले जाते हुए उसकी इच्छा मूर्ति में एक बार फिर खींची गई क्योंकि यातना और वध जारी रहा। दर्द की यह मात्रा लोगों की इच्छा को ध्वस्त करने के लिए पर्याप्त थी, यह एक नारकीय यातना के अलावा और कुछ नहीं थी। हाँ हाँ, यह सोचने के लिए कि शैतान की मूर्ति का अपना दिमाग है और वह जानती है कि मुझे कैसे प्रताड़ित करना और गाली देना है। आओ इसे फिर से लाओ, आदित्य पागलों की तरह हंस पड़ा। जैसे ही भंवर ने आदित्य की इच्छा को एक बार फिर आकर्षित किया, प्रतिमा की आंखें चमक उठीं। अभी हवा में सिर्फ आदित्य की आवाज ही सुनाई दे रही थी। सभी दर्शकों के चेहरे के भाव जैसे ही आदित्य की ओर मुड़े, उनके चेहरे पर भाव जम गए। उनकी बातें सुनकर कई विशेषज्ञों की आंखें तेज से चमक उठीं। मूर्ति का अपना दिमाग है और उसे गाली दे रही थी। क्षण भर बाद दर्शकों ने डोंगशेंग टिंग की ओर रुख किया, यह देखने के लिए कि डोंगशेंग टिंग हमेशा की तरह शांत थे। ऐसा लग रहा था जैसे कुछ भी चिंता का विषय नहीं है। उन्होंने उत्तर दिया, डेविल स्टैचू द्वारा यह परीक्षा अत्यंत कठिन है और यह सभी प्रतिभागियों के साथ समान तरीके से व्यवहार करती है, गाली देती है और उनकी इच्छाओं को मारती है, जिससे उन्हें एक क्रूर बपतिस्मा का अनुभव करने की अनुमति मिलती है। यह देखने के लिए एक परीक्षा है कि कौन अंत तक टिक सकता है। डोंगशेंग टिंग ने जानबूझकर सभी को समझाया, लेकिन क्या सच में ऐसा था? दस में सबसे कमजोर थी आदित्य की वसीयत।
उसकी प्रतिक्रिया इतनी तीव्र क्यों होगी? इसके अलावा आदित्य का क्या मतलब था जब उन्होंने कहा कि शैतान की मूर्ति का अपना दिमाग था? क्या वह केवल बहाने ढूंढ रहा था? ज़ाहिर है, हालाँकि अमर राजाओं के दिलों में संदेह था, लेकिन उन्होंने अपने विचार नहीं बोले। यह पूर्वी संत अमर संप्रदाय द्वारा आयोजित अमर भोज था और नियम डोंगशेंग टिंग द्वारा निर्धारित किए गए थे। ईस्टर ऋषि अमर संप्रदाय के अमर राजा स्वाभाविक रूप से समझ गए कि उन्हें क्या करना चाहिए और अमर राजा के मेहमान भी बकवास नहीं करेंगे। दर्शकों ने केवल आदित्य को बार बार बाहर निकलते देखा क्योंकि उसके मुँह के किनारों से लगातार खून बह रहा था। हालाँकि आदित्य प्रभावित नहीं था, अन्य प्रतिभागियों ने भी तीव्र दर्द सहने के समान लक्षण दिखाए। अंत में प्रतिभागियों में से एक अब इसे सहन नहीं कर सका और उसने अपनी आँखें हटा लीं। यह कोई और नहीं बल्कि कियान प्रीफेक्चर के शीर्ष रैंकर ये कियान चेन थे। शक्तिशाली ये कियान चेन वास्तव में परीक्षण के इस दूसरे दौर से बाहर होने वाली पहली महिला थी। इस मूर्ति के भीतर वास्तव में कौन सी शक्ति समाहित थी? पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय की गहराई में एक महल के भीतर एक विशाल आकृति वहाँ पालथी मारकर बैठी थी। वह कोई और नहीं बल्कि एक शक्तिशाली शैतान कृषक था। अभी उसकी आँखें बंद थीं क्योंकि शैतान क्यूई ने उसके चारों ओर के क्षेत्र में प्रवेश किया था, लेकिन उसकी पूरी इच्छा वर्तमान में बहुत दूर युद्ध मंच के केंद्र में शैतान की मूर्ति के अंदर थी। कितना जिद्दी है, इस शैतान कल्टीवेटर से एक नीची और ठंडी आवाज़ निकली। उसकी आँखें खुल गईं जैसे भीतर ठंडक का एक निशान झिलमिला रहा हो। उसकी वे रक्तलाल आँखें गहरे रसातल से एक शैतान की तरह थीं और शैतान राजा के लिए एक हड़ताली समानता थी जो उस शैतान की मूर्ति के भीतर रक्त और अंधेरे की दुनिया के भीतर प्रकट हुई थी। उसने उस लड़के को गाली देने और उसे प्रताड़ित करने के लिए सभी तरीकों का इस्तेमाल किया, फिर भी इस आदित्य ने वास्तव में हार नहीं मानी। इस मामले में उसके पास दूसरों के प्रति अधिक निर्दयता से कार्य करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। यदि जानबूझकर निशाना बनाया जाना बहुत स्पष्ट था तो महामहिम डोंगशेंग टिंग पर निश्चित रूप से संदेह किया जाएगा। अफसोस की बात है कि केवल उनकी अमर भावना ही मूर्ति में प्रवेश कर सकी, जबकि उन्हें खुद को परीक्षण स्थल से काफ़ी दूर यहाँ आइसोलेट होना पड़ा। यदि नहीं तो निश्चित रूप से विभिन्न अमर राजाओं द्वारा उनकी उपस्थिति का पता लगाया जाएगा और यह केवल पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय के चेहरे को मारने के बराबर होगा। मैं देखना चाहता हूँ कि आप कितने समय तक बने रह सकते हैं। उस शैतान कृषक ने एक बार फिर आदित्य की इच्छा का वध करते हुए ठंडेपन से बात की। भले ही उसकी इच्छा लोहे की बनी हो, फिर भी वह इस अंतिम पीड़ा को झेलने में सक्षम नहीं होना चाहिए। चूँकि शैतान की मूर्ति की इच्छा उसके अधीनस्थ द्वारा नियंत्रित की गई थी, डोंगशेंग टिंग स्वाभाविक रूप से इस दूसरे दौर की रैंकिंग को उसी तरह ठीक कर सकते थे, जैसे उन्होंने पहले के दौरान किया था। पहले दौर के दौरान जब तक ड्रीम डेमन किंग तैयार था, वह रैंकिंग को अपने हिसाब से व्यवस्थित कर सकता था क्योंकि सभी दस प्रतिभागी उसके ड्रीमस्केप के भीतर थे। अब दूसरे दौर के दौरान यद्यपि यह अंधेरे में किया गया था, दस रैंक वाले मंच पर थे और उनकी प्रतिक्रियाएँ सभी को दिखाई दे रही थीं।
हालाँकि उसकी इच्छा कुछ हद तक सीमित थी, फिर भी शैतान राजा परीक्षण के दौर को प्रभावित कर सकता था। एक उदाहरण वह प्रतिभागियों पर किए गए हमलों की तीव्रता थी। इसलिए एक निश्चित दृष्टिकोण से यह प्रतीत होता है कि निष्पक्ष परीक्षण का दूसरा दौर पहले जैसा ही था। लेकिन जो भी हो, दर्शकों के नजरिए से परीक्षण का यह दूसरा दौर स्वाभाविक रूप से बेहद निष्पक्ष था। अगर आदित्य पहले नहीं बोलता तो उन्हें कभी भी किसी बात पर शक नहीं होता। जैसे ही दूसरे प्रतिभागी ने अपनी टकटकी लगाने के लिए चुना, क्रोध की एक चीख ने हवा को चीर दिया। इस बार यह वेस्टर्न डेजर्ट प्रीफेक्चर किंता का दूसरा रैंकर था। उनका युद्ध कौशल बेहद मजबूत था, लेकिन उनकी इच्छा शक्ति दूसरों की तुलना में थोड़ी कमजोर थी, इसलिए उनका सफाया कर दिया गया। एलिमिनेट होने वाला तीसरा व्यक्ति वास्तव में जी किंगजुआन था। इससे पहले परीक्षण के पहले दौर के दौरान वह बाहर होने वाली तीसरी भी थीं। जी किंगजुआन का चेहरा पीला पड़ गया था। वह अपने सामने शैतान की मूर्ति को घूर रही थी और उसकी आंखों में ठंडक आ गई थी। उसने बहुत सारी यातनाएं झेली, लेकिन आखिरकार क्योंकि उसकी इच्छा शक्ति टूटने वाली थी, वह अब और नहीं टिक सकती थी और केवल पीछे हटने का विकल्प चुन सकती थी। फिर भी उसकी आंखों की शीतलता वास्तव में उसके क्रोध की दहकती हुई आग थी। वह यह भी समझ सकती थी कि शैतान की मूर्ति किसी के द्वारा नियंत्रित की गई थी, लेकिन वह क्या कर या कह सकती थी? यदि शैतान राजा किसी को निशाना बनाना चाहता है तो उसकी पसंद का व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि आदित्य ही होगा। अगर आदित्य ने खुद को मजबूत नहीं किया होता और बेरहमी से डटा रहा होता तो वह बहुत पहले ही खत्म हो गया होता। यह अंतिम परीक्षण तीन राउंड में विभाजित किया गया था। पहले दौर के लिए आदित्य पहले ही अंतिम स्थान पर था। अब दूसरे दौर के परीक्षण के लिए अगर उन्हें सबसे नीचे भी स्थान दिया गया था, भले ही अंतिम दौर के दौरान उनका प्रदर्शन बेहद चमकदार था, बेजोड़ मुकाबला कौशल होने के बावजूद शीर्ष तीन में जगह बनाना अभी भी कठिन होगा। उसे अपनी सीमा बढ़ानी थी और यथासंभव लंबे समय तक टिके रहने की पूरी कोशिश करनी थी। वह फिर से परीक्षा में नहीं हार सकता। गुस्से की एक गर्जना के साथ आदित्य की इच्छा एक बार फिर धराशायी हो गई और एक पल बाद में उसकी इच्छा तुरंत रक्त और अंधेरे की दुनिया में खींची गई, बिना किसी अंत के पीड़ा का एक सतत चक्र। शेष सात प्रतिभागी अपनी सीमाओं को आगे बढ़ाते हुए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास कर रहे थे और अंत में चून मेंगचेन अब इसे सहन नहीं कर सकी। हालांकि उसने अपनी पूरी कोशिश की थी, वह अब और अधिक टिक नहीं सकता था। इस राउंड में उन्हें सातवां स्थान मिला था। आदित्य अभी भी कायम था। वह वास्तव में अपनी इच्छा से शैतान की मूर्ति के करीब जाने लगा। उसके द्वारा उठाए गए हर कदम से उसका शरीर हिंसक रूप से कांपने लगा, उसके रक्त के दृढ़ संकल्प से भर गया। वरिष्ठ भाई, बस छोड़ दो। जून मेंगचेन ने यह देखकर मना लिया कि आदित्य कितना संघर्ष कर रहा है। वह जानता था कि आदित्य हर बार कितना दर्द सह रहा होता है जब उसकी इच्छा खून और अंधेरे की उस दुनिया के अंदर ले जाया जाता है। वह दुष्ट शैतान राजा उसे पीड़ा देने के लिए सबसे क्रूर तरीकों का इस्तेमाल कर रहा था। आदित्य ने हार नहीं मानी। मो वेन बने रहने में विफल रहे और उन्हें छह स्थान मिला। केवल शीर्ष पांच स्थान ही रहते हैं। जून मेंगचेन और जी किंगक्सुआन ने अपनी मुट्ठी कसकर पकड़ ली। ऐसी अनुचित परिस्थितियों में आदित्य अभी भी वास्तव में शीर्ष पांच में स्थान बना सकता है।
अधिक स्पष्ट न होने के लिए इस समय अन्य प्रतिभागियों को आदित्य के समान तीव्रता के हमलों का सामना करना पड़ रहा था। समाप्त होने वाला अगला प्रतिभागी रूथलेस था। यहाँ तक कि वह जो शैतान कलाओं का कृषक था, वह भी अधिक समय तक टिक नहीं सका और परीक्षण के इस दूसरे दौर में पाँच स्थान पर रहा। पराक्रमी पंख राजा ने भी आखिरकार अपनी निगाहें फेर लीं। अब केवल शीर्ष तीन स्थान बचे हैं, जून मेंगचेन और जी किंगजुआन ने निगरानी की। लेकिन अब बाकी बचे दो प्रतिभागियों में भी बेहद मज़बूत और दृढ़ इच्छा शक्ति थी। कुछ समय के बाद जब आदित्य ने अपनी आँखें हटाईं तो आखिरकार खांसते हुए खून निकला। वह प्रभाव से पीछे हट गया और उसका पूरा शरीर ऐंठ रहा था और पसीने से भीग गया था। यहाँ तक कि उनकी आभा में भी बेतहाशा उतार चढ़ाव हो रहा था। इस दूसरे दौर के परीक्षण के लिए उनकी रैंकिंग तीन पर तय की गई थी। वरिष्ठ जैसे ही वह आदित्य की ओर बढ़ा, जून मेंगचेन का सिलहूट टिमटिमा गया। चिंता न करें, आदित्य ने बचे हुए दो प्रतिभागियों पर एक नज़र डाली। तीन रैंक प्राप्त करने में सक्षम होना पहले से ही पर्याप्त था। इसके बाद वह पालथी मारकर बैठ गया और उसके खून में हलचल मच गई। एक सफ़ेद मोमबत्ती की लौ उसके शरीर के भीतर घूमने लगी धीरे धीरे उसकी इच्छा और आत्मा को हुई थकान और क्षति से उबरने लगी। अंतिम दो प्रतिभागी अभी भी कायम थे। अंत में जो पहले सहने में विफल रहा, वह वास्तव में गुसु तियानकी था। हुआ ताइक्सू की शक्तिशाली इच्छा अंत तक कायम रही। हुआ ताइक्सू आखिरी प्रतिभागी है, उसने गुसु तियानकी को हराया और परीक्षण के दूसरे दौर के लिए नंबर एक स्थान पर है। गुसु तियानकी और हुआ ताइक्सू। पहले दौर के लिए गुसु तियानकी पहले स्थान पर और हुआ ताइक्सू दूसरे स्थान पर था। शीर्ष तीन में उनके स्थान की लगभग पहले ही गारंटी हो जाएगी, आदित्य की ओर वापस देखने से पहले भीड़ की आँखें टिमटिमा उठीं। वह इतने उन्मादी रूप से डटे रहे, अत्यधिक दर्द को सहते रहे और अंत में दूसरे दौर के लिए शीर्ष तीन रैंकिंग में पहुँचने में सफल रहे। शायद वह भी अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करना चाहते थे और शीर्ष तीन रैंकिंग में एक स्थान के लिए लड़ना चाहते थे। डोंगशिंग टिंग ने बोलने से पहले प्रतिभागियों को देखा, प्रतिमा को हटाओ। जैसे ही उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, वे विशेषज्ञ जो मूर्ति को यहाँ लाने के लिए जिम्मेदार थे, एक बार फिर इसे हटाने के लिए प्रकट हुए। दस प्रतिभागियों में से कई पहले से ही क्रॉसलेगड बैठे थे, मध्यस्थता के माध्यम से ठीक हो रहे थे। ज़ाहिर है, उनकी इच्छा शक्ति और भावना को कुछ नुकसान हुआ था। जैसा कि तेरह प्रांतों में सबसे मज़बूत जीनियस होने की उम्मीद थी, इतने लंबे समय तक बने रहने में सक्षम होने के नाते। अब मुझे परीक्षण के दूसरे दौर के लिए रैंकिंग की घोषणा करने दें। इस दौर के शीर्ष दस रैंकर्स हैं, एक हुआ ताइक्सू, दो गुसु तियानकी, तीन आदित्य, चार फेदर किंग, पाँच रूथलेस, छह मोवेन, सात जून मेंगचेन, आठ जी क्विंगजुआन, नौ किंटा और दस ये कियानचेन। परीक्षण के इस दूसरे दौर ने आपकी इच्छा शक्ति को नष्ट कर दिया, यह तड़के का एक अत्यंत क्रूर रूप है। चूँकि आप सभी इतने लंबे समय तक टिके रह सकते हैं, इसका मतलब है कि आपकी इच्छाएँ दृढ़ हैं और आप भविष्य में निश्चित रूप से महान चीज़ें हासिल करेंगे।
डोंगशेंग टिंग मुस्कराते हुए बोले, उनकी आवाज़ पूरे क्षेत्र में गूंज रही थी, उनके वास्तविक विचारों का कोई संकेत नहीं दे रहा था। ऐसा अभिनय करना जैसे पर्दे के पीछे कुछ भी नहीं था और सभी के साथ उचित व्यवहार किया गया था। फटा जून मेंगचेन ने डोंगशेंग टिंग को घूरते हुए अपनी मुट्ठी भींच ली। हालाँकि इस बार वह कुछ नहीं बोले और चुपचाप वहीं बैठे रहे। अंतिम दौर मुकाबला कौशल का परीक्षण होगा और प्रतिभागियों को छोड़कर कोई भी अंत को नियंत्रित नहीं कर सकता था। जहाँ तक पहले की बात है, अगर उन्होंने कुछ एतराज भी किया तो वह सब बेकार होगा। यह स्थान पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय था। चूँकि मामला ऐसा ही था, बल्कि वह अपने हृदय को शांत करना चाहता था और अंतिम लड़ाई के लिए तैयार होना चाहता था। ऐसा लगता है कि हर कोई थका हुआ है। चलो पहले एक ब्रेक लेते हैं। नौकर, आओ और प्रतिभागियों के लिए और अधिक व्यंजन परोसो। प्रतिभागियों की अंतिम रैंकिंग निर्धारित करने के लिए अंतिम लड़ाई की शुरुआत की प्रतीक्षा करें। डोंगशेंग टिंग ने अपनी आस्तीनें लहराई और पीछे की महिला नौकरों ने प्रतिभागियों के लिए स्वादिष्ट व्यंजन और सुगंधित शराब मंच पर लाना शुरू कर दिया। ये सभी अमर रैंक वाली गोलियों के स्तर पर मूल्यवान भोजन थे, जो चोटों की वसूली में सहायता करने में सक्षम थे। प्रतिभागियों ने विनम्र नहीं थे, भोजन और शराब का आनंद ले रहे थे, जबकि उन्होंने वसूली में मध्यस्थता की। सोखना, जून मेंगचेन ने बोलते हुए सीधे शराब की एक कुप्पी निकाली। परीक्षण के पहले दौर में उन्हें छठे स्थान पर रखा गया, जबकि परीक्षण के दूसरे दौर में उन्हें सातवें स्थान पर रखा गया। लेकिन वह जुन मेंगचेन यहाँ शीर्ष तीन रैंकरों की स्थिति के लिए आया था। इस तरह के असंतोषजनक परिणाम प्राप्त करने से उसका दिल आग से भर गया और वह चाहता था कि तीसरे दौर के लिए और कुछ भी तेजी से शुरू न हो ताकि वह अपनी सारी कुंठाओं को बाहर निकाल सके। अभी वह एक जीवित ज्वालामुखी की तरह था। एक बार जब वह प्रस्फुटित हुआ तो अंत बहुत भयानक होगा। अमर भोज के दौरान माहौल बेहद सौहार्दपूर्ण रहा। किसी को भी परीक्षणों की निष्पक्षता पर संदेह नहीं था। स्वाभाविक रूप से जो लोग जानते थे, वे भी मंच पर प्रतिभागियों को घूरते हुए चुप रहेंगे। गुसुतियान की और हुआ ताइक्सू, मुझे ऐसा क्यों लगता है कि वे पहले से ही इस इवेंट के शीर्ष दो हैं, एक अमर राजा हंसा। हाँ, मैं भी ऐसा ही महसूस करता हूँ। उन दोनों को लगभग एक और दो रैंक की गारंटी दी जानी चाहिए। स्पष्ट रूप से उनका मुकाबला कौशल कमजोर नहीं होगा, जब तक वे शीर्ष तीन में पहुँचने का प्रबंधन करते हैं। अंतिम लड़ाई में उनकी रैंकिंग निश्चित रूप से तय की जाएगी। तीसरे रैंकर की स्थिति के लिए यह या तो फेदर किंग या रूथलेस होना चाहिए। फेदर किंग की संभावना अधिक है। महम पश्चिमी प्रांत का यह शीर्ष रैंक बेहद मजबूत है। इस बैच में पूर्वी प्रांत का गुसुतियान की लगभग बेजोड़ है, जबकि पश्चिमी रेगिस्तान प्रांत का पंख राजा बुलंद और अत्याचारी है। इसके अलावा क्लाउड प्रांत के लिए एक बादल प्रांत का उल्लेख करते ही अमर राजा ने गहरी सांस ली। क्लाउड प्रांत, क्या अफसोस है। हाँ, यह क्लाउड प्रीफेक्चर के लिए कुछ अफसोस की बात है।
क्लाउड प्रीफेक्चर के तीन प्रतिभागी शीर्ष दस में शामिल होने में कामयाब रहे। ऐसी घटना वास्तव में अभूतपूर्व है, एक अमर राजा ने आह भरी। जिस दिशा में क्लाउड प्रांत के लोग बैठे थे, आइडल क्लाउड इमोर्टल किंग की आँखें युद्ध के मंच पर घूर रही थीं क्योंकि उनके दिल में कुछ आक्रोश था। वह शैतान की मूर्ति की विचित्रता को भी हल्के से महसूस कर सकता था। ऐसा लगता है कि आदित्य और दो अन्य लोगों को निशाना बनाया गया था। ऐसा विशेष रूप से डीपफ्लेम अमर राजा और आदित्य के बीच टकराव के बाद हुआ, जिसे देखने के बाद वह कुछ बातों का अंदाजा लगा सकते थे। प्राप्त जानकारी के अनुसार वापस एक कण जगत पर भर्ती परीक्षा के दौरान आदित्य ने पूर्वी ऋषि अमर सम्राट के अच्छे इरादों को ललकारा। पूर्वी ऋषि अमर सम्राट ने उन्हें दूसरा मौका भी देना चाहा, लेकिन अंत में उन्हें त्यागने का फैसला किया। इस बार यदि आदित्य शीर्ष तीन में प्रवेश करने में कामयाब रहे तो क्या पूर्व ऋषि अमर सम्राट की प्रतिष्ठा और चेहरा प्रभावित नहीं होगा? इसलिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं था कि डोंगशेंग टिंग आदित्य और उसके संप्रदाय के सदस्यों को शीर्ष तीन में प्रवेश करने की अनुमति दे। आइडल क्लाउड अमर राजा केवल अपने दिल में आहें भर सकता था। हालाँकि वह जानता था कि छाया में कुछ चल रहा था। पूर्वी संत अमर संप्रदाय के हिस्से के रूप में ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे वह कुछ भी कह सके और डोंगशेंग टिंग को डांट सके। वह केवल आदित्य और दो अन्य लोगों के लिए चुपचाप विलाप कर सकता था। क्या वास्तव में शीर्ष तीन रैंकों के साथ उनका कोई भाग्य नहीं है? हालाँकि केवल आइडल क्लाउड अमर राजा ही क्लाउड प्रांत के लोगों के बीच ऐसा महसूस कर रहा था। अन्य सभी आदित्य और उसके साथी संप्रदाय के सदस्यों के दुर्भाग्य में आनंदित थे। उन तीनों को कोई उम्मीद नहीं होगी। इसके अलावा डोंगशेंग टिंग और डीपफ्लेम अमर राजा की उनके प्रति अच्छी राय नहीं थी। यदि वे शीर्ष तीन रैंकिंग प्राप्त नहीं कर सके तो वे पूर्वी संत अमर संप्रदाय में संत बाल पात्र नहीं बन पाएँगे। तब उनकी हैसियत क्या होगी? यहाँ तक कि अगर वे पूर्वी संत अमर संप्रदाय में प्रवेश करते हैं तो उनके व्यक्तित्व और दीपफ्लेम अमर राजा के साथ संघर्ष को देखते हुए वे केवल मौत के लिए खेले जाएँगे। बेशक वे पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय में शामिल नहीं होने का विकल्प भी चुन सकते थे। अभी दीपफ्लेम अमर राजा ने अपनी चुप्पी बनाए रखी और अब आदित्य से कोई बहस नहीं की और नहीं उसे भड़काने की कोशिश की। उनके शिष्य ब्लैक पीक को पहले आदित्य द्वारा सार्वजनिक रूप से मार दिया गया था और उन्हें आदित्य और जून मेंगचेन द्वारा बार बार चुनौती दी गई थी। यदि यह एक साधारण चरित्र होता तो वे इसे सहन करने में सक्षम नहीं होते, लेकिन दीपफ्लेम अमर राजा ने ऐसा किया। वह देखना चाहता था कि आदित्य और उसके साथी संप्रदाय के सदस्य कितनी बुरी तरह से संघर्ष करेंगे क्योंकि उनकी सारी मेहनत आखिरकार कुछ भी नहीं हुई। साथ ही एक बार इस अमर भोज का समापन हो जाता है। उन्हें अपने पहले के शब्दों और कार्यों की कीमत चुकानी होगी। अगर आदित्य और उसके दो दोस्त पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय में शामिल होना चाहते थे तो उनके पास उनकी जान लेने के लिए बहुत सारे तरीके थे। समय बीतता गया और अंत में डोंगशेंग टिंग ने युद्ध के मंच पर अपनी नजर घुमाई और पूछा, क्या सभी ने पर्याप्त आराम किया है?
दस प्रतिभागियों ने क्रमशः अपनी आँखें खोली, अपने ध्यान से जागते हुए जैसे चमकदार रोशनी भीतर चमक उठी। प्रीफेक्चर्स में प्रारंभिक दौर से लेकर वे सभी परीक्षण जो उन्होंने किए हैं, इस पल के लिए सब कुछ था अंतिम लड़ाई। हालाँकि उनमें से कुछ पहले से ही निराश थे। उदाहरण के लिए ये कियानचेन और किंटा। दोनों राउंड के लिए वे बहुत नीचे स्थान पर रहे। उनके शीर्ष तीन का हिस्सा बनने की संभावना बेहद कम थी। हालाँकि जब से वे इस बिंदु पर पहुँचे हैं, केवल अंतिम लड़ाई बाकी है। चाहे कुछ भी हो, उन्हें अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए पूरी ताकत लगानी पड़ी। यदि वे यहाँ सभी को दबा सकते और अपनी चमक को चमकने देते तो उनके पास अभी भी एक अवसर हो सकता था। गुसुतियान की सहित सभी दस प्रतिभागियों, जो हमेशा उदासीन दिखते थे, उनकी आँखों में एक चमकदार रोशनी चमक रही थी। ज़ाहिर है, वह इस अंतिम लड़ाई के लिए प्रत्याशा से भरा हुआ था। वह गुसुतियान की निश्चित रूप से पहली रैंकिंग प्राप्त करेंगे। उन्हें तेरह प्रांतों के सभी प्रतिभाओं में प्रथम स्थान दिया जाएगा। हालाँकि गुसुतियान की अपने नाम के साथ जुड़े कई शानदार लेबलों के साथ बड़े हुए थे, लेकिन शिखर पर सही होने का यह गौरव अभी भी बेहद शानदार था। उनमें से दस चबूतरे पर खड़े थे। एक हल्की हवा का झोंका उनके शरीर पर लंबे लबादों को फड़फड़ाता हुआ, जैसे एक निराकार युद्ध क्यूई उन सभी से आगे निकल गया, दर्शकों और जजों को पार कर गया। हर कोई स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था कि उनकी युद्ध करने की इच्छा कितनी तीव्र थी। जैसा कि सबसे मज़बूत दस से उम्मीद की जाती है। केवल उनसे लड़ाई का इरादा ही यह बताने के लिए पर्याप्त है कि वे शीर्ष तीन स्थानों को कितनी बुरी तरह से प्राप्त करना चाहते हैं। एक अमर राजा हंसा, उसकी आँखें मशालों की तरह चमक उठीं। यह युद्ध अमर भोज की परीक्षा का अंतिम दौर होगा, जिसमें सब कुछ समाप्त होगा। हालाँकि पहले दो राउंड के लिए रैंकिंग भी थी, यह अंतिम राउंड सबसे महत्वपूर्ण था। उदाहरण के लिए, हालाँकि गुसुतियान की और हुआ ताइक्सू का प्रदर्शन पहले दो राउंड में बेहद उत्कृष्ट था, अगर वे इस अंतिम राउंड के लिए सबसे निचले पायदान पर रहे तो वे निश्चित रूप से शीर्ष तीन का हिस्सा नहीं होंगे। सभी का सबसे महत्वपूर्ण मानदंड स्वाभाविक रूप से व्यक्ति की युद्ध क्षमता थी। अगर किसी में ताकत की कमी है तो उसके पास शीर्ष तीन बनने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए? इसके अलावा आदित्य के लिए जो पहले दौर के दौरान अंतिम स्थान पर था, अगर वह इस अंतिम लड़ाई में सभी प्रतिभागियों को दबा सकता था, जिससे उसकी चमक भीड़ को रोशन कर सके तो उसके पास शीर्ष तीन का हिस्सा बनने का अवसर भी होगा। फाइनल राउंड का वेटेज इतना भारी था। दमन करो, डोंगशिंग टिंग बोले। हवा में एक खजाना शानदार ढंग से चमका क्योंकि इसकी रोशनी मंच पर प्रतिभागियों को ढक रही थी, उनके खेती के आधारों को समान स्तर तक दबा रही थी। लड़ाई शुरू होने वाली थी। इस लड़ाई के लिए कोई नियम नहीं है। आप अपनी इच्छानुसार लड़ सकते हैं, भले ही आप सब कुछ उल्टा पुल्टा कर दें। केवल एक चीज़ की मनाही है कि कोई भी दूसरों के खिलाफ गिरोह नहीं बना सकता है, डोंगशेंग टिंग बोले। हो जाए युद्ध शुरू। जैसे ही डोंगशेंग टिंग की आवाज़ फीकी पड़ी, सभी प्रतिभागियों के आभामंडल जो दब गए थे, युद्ध के मंच पर तैरने लगे। अंतिम लड़ाई एक शाही गड़गड़ाहट थी।
जैसे ही लड़ाई शुरू हुई, भयानक भयानक आवाज़ें गूंज उठीं। आदित्य अपने मूल स्थान पर अड़िग खड़ा रहा, जबकि अन्य भी अपने स्थान पर खड़े रहे। उनकी तीक्ष्ण आँखें शिकारियों की तरह शिकार को देख रही थीं, जो इस बात पर विचार कर रही थीं कि किसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। वरिष्ठ भाई, चूँकि वे चाहते हैं कि हम सबसे निचले पायदान पर हों, इसलिए हम इस दौर का उपयोग यह साबित करने के लिए करेंगे कि हमारी ताकत कितनी भारी है, जून मेंगचेन ने बात की। हमें कैसे लड़ना चाहिए? हम उन्हें एक एक करके तबाह कर देंगे। मेंगचेन और किंगक्सुआन, आप दोनों पहले अपने विरोधियों को चुने, आदित्य बोले, उनके शब्दों ने दर्शकों के भावों को कड़ा कर दिया। ये तीनों बहुत अहंकारी थे। दस प्रतिभागियों के भीतर कोई कमज़ोर नहीं था, फिर भी उन तीनों ने एक एक करके उन्हें तबाह करते हुए ऐसी बात कहने का साहस किया। मैं ये कियानचेन को चुनूँगी, जी किंगजुआन ने कहा। मैं किंता को चुनता हूँ, जून मेंगचेन ने कहा। ठीक है, मैं तुम्हारे रक्षक के रूप में काम करूँगा। तुम्हारे युद्ध समाप्त करने के बाद हम अदलाबदली करेंगे, आदित्य बोला। जैसे ही उसकी आवाज़ फीकी पड़ गई, जून मेंगचेन किंटा की ओर बढ़ गया। एक परम प्राचीन राजा प्रेत के रूप में एक राजसी कवच ने उसे ढक दिया। वह युगों के सम्राट की तरह था। इस समय ऐसा लगता है कि केवल उसने ही अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी और युद्ध के माध्यम से अपनी सारी कुंठाओं को बाहर निकालने में सक्षम था। जी किंगक्सुआन का शरीर एक दिव्यबाज से प्रकाश के साथ विकीर्ण हो गया और उसकी पीठ के पीछे सुंदर और विशाल पंखों की एक जोड़ी बन गई। एक झटके के साथ वह ये कियानचेन के ठीक सामने आ गई। आदित्य का छायाचित्र टिमटिमाता हुआ मंच के ठीक मध्य में दिखाई दे रहा था। उनकी आँखों में एक शांत उदासीनता देखी जा सकती थी जब उन्होंने अन्य प्रतिभागियों पर नज़र डाली, उन्हें गैरमौजूद मानते हुए। इस तरह की आभा ने इसे ऐसा बना दिया, मानो तेरह प्रांतों की सभी प्रतिभाओं में से वह उनमें से बेजोड़ था। हालाँकि उनकी रैंकिंग उतनी उत्कृष्ट नहीं थी, लेकिन अब उनसे निकलने वाली तीक्ष्णता अत्यंत दमनकारी थी, जिससे भारी खतरे का आभास हो रहा था। किंटा गुस्से में दहाड़ा, एक स्वर्गीय देवता में बदल गया जिसके पास असीम शक्ति थी। एक हिंसक और जंगली आभा ने उसके चारों ओर तबाही मचा दी क्योंकि उसके कदमों ने मंच को गड़गड़ाहट का कारण बना दिया। जून मेंगचेन उसे किस रूप में लेते थे? क्या जून मेंगचेन ने वास्तव में सोचा था कि वह उसके लिए अपना प्रभुत्व स्थापित करने का एक उपकरण है? ये कियानचेन ने एक असीम लालित्य का परिचय दिया। उससे तलवार क्यूई अत्यधिक तेज हो गई, तलवार क्यूई के तूफ़ान में बदल गई। अंतिम युद्ध शुरू हो गया है। आदित्य और उनके साथी संप्रदाय के सदस्यों ने सीधे तौर पर एक निडर युद्ध की शुरुआत की। जून मेंगचेन और किंता ने मारपीट शुरू कर दी। जून मेंगचेन के हमले हमेशा अतुलनीय रूप से अत्याचारी रहे थे। वह एक सर्वोच्च राजा के रूप में परिवर्तित हो गया और उसने अपने पीछे के राजा प्रेत से शक्ति उधार ली, जिससे उसने हर उस प्रहार को अंजाम दिया, जिसमें उसने आकाश और पृथ्वी को हिला देने की शक्ति प्राप्त की थी। किंटा स्वर्गीय ईश्वर जाति का एक विशेषज्ञ था और उसके पास अपनी जाति की जन्मजात प्रतिभा थी। उसके शरीर का विस्तार 10 मीटर से अधिक हो गया क्योंकि एक हज़ार फुट स्वर्गीय भगवान सूक्ष्म आत्मा उसके पीछे दिखाई दी। वह हवा में उड़ गया और उसके हर हमले से अंतरिक्ष कांपने लगा और उसकी ताकत के आगे ढह गया। इस समय असीम शक्ति जून मेंगचेन पर उतरी, लेकिन क्रोध की एक ही गर्जना के साथ उससे एक अंतहीन दिव्य प्रकाश फूट पड़ा।
उसकी दहाड़ ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया, जिससे क्यूई की अराजक धाराएँ एक ऐसे तूफ़ान में प्रकट हो गईं जिसने सब कुछ तहस कर दिया और किंता के हमले को रोक दिया। वह पूरी तरह से गुस्से में है। जून मेंगचेन एक बार फिर सर्वोच्च विनाश की शक्ति का उपयोग कर रहा है। भोज में कई अमर राजा जून मेंगचेन को घूरते रहे। वे जानते थे कि एक बार जब यह छोटा साथी क्रोधित हो गया तो शक्तिशाली कैंग एओ को भी पहले ही एक मुक्का मार दिया गया। उनके हमले बहुत अत्याचारी थे। जी किंगजुआन और ये कियानचेन की लड़ाई भी बेहद आकर्षक थी। जी किंगजुआन एक दिव्य बाज में बदल गई और उसकी गति बिजली की तरह तेज थी। लेकिन ये कियानचेन की तलवार उससे जरा भी धीमी नहीं थी। ये कियानचेन एक शुद्ध तलवार कृषक थे और उनकी तलवार कला बहुत गहरी थी। उन्होंने एक तलवार प्रकार की सूक्ष्म आत्मा और नक्षत्र का भी उपयोग किया। अभी उसके द्वारा तलवार की रोशनी के कई सौ बीम काट दिए गए थे, जो जी किंगक्सुआन को मिटाने के लिए अंतरिक्ष में जूम कर रहे थे। इसके अलावा प्रत्येक तलवार के पीछे की ताकत बेहद क्रूर थी, जो वज्रपात से भरी हुई थी। जी किंगजुआन ने भी अपने हमलों और गति को सीमित कर दिया। केवल उसकी छाया ही चमकती हुई दिखाई दे रही थी, लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे वह तलवार की किरणों से दब गई हो। ये कियानचेन की तलवार कला को सटीक, हवा और बारिश से अभेद्य के रूप में वर्णित किया जा सकता है। रक्षा हो या हमला, दोनों ही अजय थे। ये कियानचेन के खिलाफ लड़ते समय कोई भी क्षण के लिए भी फोकस नहीं खो सकता है। तलवार की खेती करने वाले इतने खतरनाक होते हैं, वे आपको सांस लेने की जगह न देते हुए एक ही बार से आपके जीवन को सील कर सकते हैं। हार से जीत तय करने के लिए बस एक पल ही काफ़ी होगा। आदित्य ने एक प्रतिद्वंद्वी की तलाश नहीं की, लेकिन कुछ ऐसे प्रतिभागी थे जिनकी आभा बेहद भयंकर थी क्योंकि उनके युद्ध के इरादे आसमान में उठे हुए थे। उनमें से किसी ने भी लापरवाही से आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं की और प्रतीक्षा करते समय वे पूरी तरह ध्यान केंद्रित करने की स्थिति में थे। हालाँकि अभी रूथलेस ने एक भयानक भयावह आभा का उत्सर्जन किया, क्योंकि उसकी आँखें आदित्य पर जा टिकीं, जो जून मेंगचेन और जी किंगक्सुआन के रक्षक के रूप में काम कर रहे थे। उससे शैतान ची लहरों में उछलती हुई निकली, जिससे एक अत्यंत भयानक अनुभूति हुई। जैसे ही उसने आदित्य को देखा, आदित्य ने अपने ऊपर एक भारी और दमघोंटू दबाव महसूस किया। आदित्य की ओर बढ़ते ही निर्मम की आँखों में तेज की चमक आ गई। निर्मम अपराजय शैतान राजा का शिष्य आदित्य के खिलाफ जाने वाला है। दर्शकों में कुछ ऐसे भी थे जो अभी भी आदित्य पर ध्यान दे रहे थे। दूसरे राउंड में इस युवक का प्रदर्शन काफ़ी अच्छा कहा जा सकता है, लेकिन दुख की बात है कि वह पहले राउंड के दौरान अंतिम स्थान पर रहा। यदि वह शीर्ष तीन रैंकिंग के लिए लड़ना चाहते हैं तो परीक्षण का यह अंतिम दौर उनका अंतिम अवसर था। बस रूथलेस के हाथों में एक शैतान भाला दिखाई दिया। उसकी आभा ऊपर की ओर चढ़ते ही शैतान आभा में बाढ़ आ सकता है। शैतान के भाले की नोक पर एक अदमय और क्रूर शक्ति से युक्त भयानक रौनिक प्रकाश झिलमिला रहा था। डेविल कल्टीवेटर्स के हमले मूल रूप से पहले से ही बर्बर हैं।
शैतान कलाओं की खेती के बाद उनका नश्वर शरीर बेहद मज़बूत है और उनके पास सर्वोच्च युद्ध क्षमता है। उनकी ताकत शक्तिशाली शैतानी ताकत से और बढ़ जाती है। अपनी अमर युद्ध कला को सक्रिय करते ही आदित्य ने रूथलेस को घूर कर देखा। चकाचौंध करने वाली रोशनी की किरणें आगे निकलकर उसके चारों ओर लिपटी हुई थीं। एक पल में आदित्य एक सर्वोच्च युद्ध देवता के समान था। केवल वहाँ खड़े रहने पर भी उससे निकलने वाला भयानक संग्राम पर्वतों को भी गिरा सकता है और समुद्रों को भी उलट सकता है। उसी समय उन्होंने अपने फींडगॉड बॉडी रिफाइनमेंट आर्ट को भी सक्रिय किया। देदीप्यमान स्काई डेविल ओरेकल बोन को बहुत पहले परिष्कृत किया गया था और उसके शरीर को संयमित करने के लिए इस्तेमाल किया गया था, जिससे उसे एक उच्च रक्षा प्रदान की गई थी। इसी प्रकार आदित्य के हाथ में भी एक लंबा भाला दिखाई दिया, जो सूक्ष्म ऊर्जा से साकार हुआ। उसके भाले की नोक पर भयावह रोशनी भी झिलमिला रही थी, जैसे कोई चौंका देने वाला, स्वर्ग को कुचलने वाला उससे आगे निकल सकता था। अपने शैतानी भाले से वार करते हुए आदित्य की ओर दौड़ते ही निर्मम की आँखें शीतलता से छलक उठीं। जैसे ही अंतरिक्ष बिखर गया, आसमान में एक भयानक तेज आवाज़ गूंज उठी। उससे हो सकता है शैतान एक शैतान अजगर में तब्दील हो गया जो आगे निकल गया। उसके शैतान भाले में हर चीज़ को भेदने की ताकत थी, लेकिन ठीक उसी क्षण आदित्य का भाला भी बाहर की ओर फूट पड़ा। उसकी भाले की रोशनी सीधे शैतान के भाले की ओर इशारा कर रही थी। दो शक्तिशाली भाले आपदा की बिजली के दो बोल्ट की तरह थे, एक दूसरे के खिलाफ टकराते हुए भाले के सिर के खिलाफ भाला। एक ही पल में उन दोनों ने महसूस किया कि एक अत्याचारी और शक्तिशाली बल उन्हें पीछे धकेल रहा है। मारना निर्मम दहाड़ा। उसका पूरा हाथ शैतानी शक्ति से ओतप्रोत था क्योंकि उसने अपने भाले में और भी अधिक शक्ति भर दी थी। आदित्य के हाथ काँप रहे थे, लेकिन अगले ही पल उसके भाले की नोक से एक ज़बरदस्त दमनकारी आवाज़ निकली। रूथलेस को वास्तव में एक कदम पीछे हटने के लिए मजबूर किया गया था और वह इस अप्रत्याशित परिदृश्य के कारण भौहें सिकोड़ने से खुद को रोक नहीं सका। हालाँकि अभी आदित्य ने आगे बढ़ते हुए बड़े कदम उठाए, एक और स्पीयर स्ट्राइक के साथ छुरा घोंपते हुए। यह भाला और भी अधिक क्रूर था और मक्खन के माध्यम से गर्म चाकू की तरह सभी बचावों को तोड़ दिया। आदित्य के भाले से एक बार फिर टकराने वाले एक और हमले की शुरुआत करने से पहले निर्दयी पागलपन में चिल्लाया क्योंकि वह जल्दी से पीछे हट गया। एक और भयानक उछाल सुनाई दिया क्योंकि वह एक बार फिर पीछे की ओर जाने को मजबूर हो गया। उनका शैतान आसमान को ऊँचा उठा सकता है क्योंकि लंबे भाले वाले कई प्राचीन शैतानों के रूप में उनका तारामंडल अचानक प्रकट हो गया, जो इस दुनिया में एक अस्पष्ट आभा बिखेर रहा था। आदित्य ने अपना नक्षत्र भी जारी किया। उनके दमन विनाशकारी नक्षत्र ने उन्मादी रूप से उनमें अधिक दमन प्रकार की ऊर्जा का संचार किया। बूम निर्ममता से ज़मीन पर पटक दिया जैसे हवा में शैतान चिल्ला रहे थे। तुरंत सभी शैतान आदित्य की ओर झपटे, पूरी दुनिया को अराजकता में बदल दिया। वह आदित्य को एक ही वार से नष्ट करना चाहता था। फिर भी इसी क्षण आदित्य के लाखों अवतार प्रकट हुए। हवा में दमन नक्षत्र ने एक असीम प्रकाश विकीर्ण किया, नीचे की ओर कैस्केडिंग करते हुए उसे असीम ऊर्जा से भर दिया क्योंकि उसने स्वर्गीय फैनगॉड दमन कला को अधिकतम तक पहुँचाया।
आदित्य के लाखों अवतारों के हाथों में भाले सभी एक विशाल दमनकारी शक्ति का उत्सर्जन कर रहे थे। रूथलेस के खिलाफ आमने सामने लड़ते हुए लाखों आदित्यों ने एक ही पल में छुरा घोंप दिया। रूथलेस ने चाहे जो भी तकनीक का इस्तेमाल किया हो, आदित्य पूरी ताकत से सब कुछ कुचल देगा, भाले के खिलाफ भाला। असीम दमनकारी शक्ति वातावरण में व्याप्त हो गई। जब वह शैतान बोर हो गया तो आदित्य के अवतारों के स्वर्गदमनकारी भाले अनायास ही टूट गए। इस टक्कर ने पूरे अंतरिक्ष को कंपकंपा दिया, क्योंकि अराजक क्यूई की धाराओं ने प्रभाव से उत्पन्न शॉकवेव्स से क्षेत्र को तहस-नहस कर दिया। निर्मम महसूस कर सकता था कि उसे जबरन दबा दिया गया था और उसकी असीम शैतानी शक्ति को दबा दिया गया था। तेज आवाज के साथ उसका शरीर हवा में उछल गया। उसने जल्दी से अपने शैतान भाले को प्लेटफॉर्म में घुसा दिया, घर्षण का उपयोग देरी से और खुद को धीमा करने के लिए किया। भयानक चिंगारियां और डरावनी आवाजें हवा में गूंज उठीं और रूथलेस तभी गति को रोकने में कामयाब रहा जब वह प्लेटफॉर्म के बिल्कुल किनारे पर था। वह मदद नहीं कर सकता था, लेकिन उसने जो नुकसान किया था उससे खून खांसी के लिए निकला था। You have lost. निर्मम ने अपना सिर झुका लिया। तभी आदित्य ने अपना भाला उस पर तानते हुए देखा, जिसमें एक जंगली अहंकार था। मैं अभी भी लड़ सकता हूँ। निर्मम की आवाज अतुलनीय रूप से ठंडी थी क्योंकि शैतान की एक और लहर उससे आगे निकल सकती थी, पहले से ज्यादा हिंसक। यदि आप जारी रखते हैं तो भी आप अभी भी पराजित होंगे। आदित्य की आंखों में एक राक्षसी प्रकाश चमक गया। अभी वह एक सर्वशक्तिमान सर्वोच्च राक्षस भगवान की तरह था जो स्वर्ग के नीचे सभी अस्तित्वों पर तिरस्कार से झांक रहा था। उसकी राक्षसी आभा आगे बढ़ गई, जो उसके खिलाफ संघर्ष कर रही थी। रूथलेस द्वारा शैतान को बाहर निकाला जा सकता है। निर्दयता ने आदित्य की तरफ देखा। वह शैतान कलाओं की खेती करता है और शैतान खेती करने वाले सभी अपने जबरदस्त अत्याचारी हमलों के लिए जाने जाते थे। फिर भी वह वास्तव में यहां हार गया। उसने अपने दिल में बेहद अनिच्छा महसूस की। अपराजित शैतान राजा का शिष्य रूथलेस यहां पराजित हुआ है। हालांकि शैतान कलाएं अत्याचारी रूप से शक्तिशाली हैं, यह आदित्य पहले से ही अमर युद्ध कला के तीसरे स्तर को समझ चुका है। अपनी मूल ताकत के अलावा वह बहुत भयानक है। दर्शक आदित्य को घूर रहे थे, जो हाथ में भाला लेकर शांत भाव से खड़ा था, मानो किसी परम दैत्य का वंशज हो। वह युद्ध के मैदान में अपराजित खड़ा एक अजेय युद्ध देवता की तरह लग रहा था। जून मेंगचेन का मुकाबला भी समाप्त हो गया था। भारी, चमत्कारी और असीम अत्याचार उसने पूरी तरह से किंटा को तबाह कर दिया, जो स्वर्गीय ईश्वर जाति के एक विशेषज्ञ थे। किंटा की ताकत पहले से ही बहुत डरावनी थी और उसके हमलों में कानून की ऊर्जा का संकेत भी था, लेकिन फिर भी वह अभी भी जून मेंगचेन से हार गया था। इस समय जी किंगक्सुआन और ये कियानचेन के बीच लड़ाई से एक तेज कर्कश आवाज गूंज उठी। ये कियानचेन की तलवार की तकनीक ने जी किंगक्सुआन को चरम पर पहुंचा दिया। उसने अपनी शक्तिशाली रक्तरेखा को खोल दिया, क्योंकि उसका शरीर सुनहरी लपटों से धधक रहा था, भारी शक्ति के साथ ये कियानचेन की तलवार की पेचीदगियों को तोड़ते हुए। अंत में ये कियानचेन की तलवार रहस्यमय और गहरी होने के बावजूद वह अभी भी जी किंगक्सुआन से हार गया था। उनमें से तीन एक पूर्ण जीत। इस दृश्य को देखकर दर्शक कुछ सहम गए। आदित्य, जून मेंगचेन और जी किंगजुआन सभी ने अपने दबंग और अहंकारी रवैये का इस्तेमाल किया और तीन अन्य प्रतिभागियों को हराते हुए सर्वोच्च स्थान पर रहे।
पिछले दौर में उनकी रैंकिंग की तुलना में इस तरह की लड़ाई की उपलब्धि कई गुना अधिक चमकदार थी। अन्य प्रतिभागियों के लिए फेदर किंग ने मो वेन के खिलाफ लड़ाई लड़ी। उनकी लड़ाई अतुलनीय रूप से हिंसक और विस्फोटक थी। Feather king western desert prefecture के विंग डेविल रेस का एक राजा है, उसके हमले स्वाभाविक रूप से बेहद डरावने थे। मो when Frost queen भी नहीं हारी, उसने अपने चारों ओर बर्फ की एक दुनिया बना ली जब वे दोनों इसके भीतर लड़े। अभी दस प्रतिभागियों में से केवल दो जो अभी तक नहीं लड़े हैं, गुसुतियानकी और हुआ ताइक्सु थे। उन दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ लड़ाई नहीं की, लेकिन वे युद्ध के इरादे से उबल रहे थे क्योंकि वे अन्य प्रतिभागियों की लड़ाई देख रहे थे। वरिष्ठ भाई जून मेंगचेन ने पुकारा, अब आप ये कियानचेन से लड़ते हैं, जबकि किंगक्सुआन किंटा के खिलाफ लड़ता है। लक्ष्यों में बदलाव, आदित्य ने जवाब दिया। अच्छा, जून मेंगचेन और जी किंगजुआन ने सिर हिलाया, मानो आदित्य के शब्दों ने उनके दिलों में एक बहुत भारी भार ले लिया हो। उन्होंने लक्ष्यों का आदान प्रदान किया। जून मेंगचेन ये कियानचेन की ओर चले जबकि जी किंगक्सुआन किंटा की ओर बढ़े। हरामी, किंटा दहाड़ा, क्या उन तीनों ने उसे एक सीढ़ी के रूप में लिया? जून मेंगचेन ने उसे हराने के बाद उसकी बड़ी बहन भी आकर उसे रौंदना चाहती थी। ये कियानचेन का चेहरा भी राख हो गया। वह एक सर्वोच्च तलवारबाज, कियान प्रांत का शीर्ष रैंकर था। फिर भी आदित्य खुद को साबित करने के लिए जून मेंगचेन और जी किंगक्सुआन को अपने ऊपर लाना चाहता था। यह केवल उन्हें अपमानित करने के अलावा और कुछ नहीं था। बस उसकी तलवार क्यूई तेज बहाव में आगे बढ़ी, पहले से कहीं ज्यादा तेज। ये कियानचेन ने अपने हाथों में एक तलवार पकड़ी हुई थी और वह जून मेंगचेन की ओर बढ़ रहा था। किंटा गुस्से में दहाड़ता है, एक स्वर्गीय देवता में बदल जाता है और उसने जी किंगक्सुआन को देखा जो हवा में था। युद्ध कितना जंगली है, वह एक एक करके सभी प्रतिभागियों को रौंदना चाहता है। ये तीन साथी संप्रदाय के सदस्य पिछले दो राउंड में अपनी रैंकिंग की शर्म को दूर करने के लिए इस तरह की विधि का उपयोग करके खुद को योग्य साबित करने के लिए अन्य सात को तबाह करना चाहते हैं। युद्ध के मंच पर आदित्य को घूरते हुए विभिन्न अमर राजाओं की आंखें मशाल की तरह चमक उठीं। आदित्य इन तीनों के नेता लग रहे थे। जून मेंगचेन का जंगली अहंकार और विस्फोटक स्वभाव, जी किंगक्सुआन का शांत और गंभीर व्यवहार। फिर भी वे दोनों उसकी बात सुनने को तैयार थे। जहां तक स्वयं आदित्य की बात है, वे शांत भाव से मंच के मध्य में खड़े हो गए। वह पहले ही रूथलेस को हरा चुके थे। इसके बाद वह हुआ ताइक्सू और गुसु तियानकी को भी चुनौती दे सकता है। जून मेंगचेन ये कियानचेन के खिलाफ लड़ रहे थे, जी किंगक्सुआन किंटा के खिलाफ। उन दोनों ने प्रतिद्वंद्वी का आदान प्रदान किया। फेदर किंग अभी भी मो वेन के साथ मुकाबले में था। Feather king wind devil race का एक युवा राजा है, जबकि मो वेन के पास एक फ्रॉस्ट किंग काया थी, वह बस बर्फ की देवी की तरह थी। गुसुतियानकी के रूप में वह अपराजय शैतान राजा के शिष्य रूथलेस की ओर चल पड़ा। वह गुसुतियानकी पहले दौर के दौरान पहले स्थान पर रहे और दूसरे दौर के दौरान दूसरे स्थान पर रहे। इस अंतिम लड़ाई के लिए यदि उसे फिर से प्रथम स्थान प्राप्त करना था तो उसकी अंतिम सारणीबद्ध रैंकिंग भी प्रथम होगी।
लेकिन अगर आखिरी लड़ाई के लिए शीर्ष रैंकिंग हुआ ताइक्सू द्वारा हासिल की गई तो उसके पास पहले स्थान के साथ कोई भाग्य नहीं होगा। इस अंतिम लड़ाई के लिए उन्हें प्रथम स्थान प्राप्त करना था। निर्मम अपराजय दानव राजा का शिष्य उसकी पहली लड़ाई होगी। गुसुतियानकी से धधकते सूरज की तरह गर्मी उसके ऊपर हवा में दिखाई देने वाली धूप की कुल नौ गेंदों के रूप में निकली। सूर्य की अग्नि के ये गोले तब उसके तारामंडल के केंद्र में एकत्र हुए जो एक भट्टी के रूप में था, जिससे तापमान में इतनी अधिक गर्मी उत्पन्न होती थी कि यह पृथ्वी पर सब कुछ भस्म कर सकता था, जिसमें असीम विनाशकारी शक्ति थी। हाथ में काले शैतान भाले के साथ एक प्राचीन शैतान का प्रेत प्रकट होने पर रूथलेस से शैतान आसमान में उड़ सकता है। गुसुतियानकी ने प्राचीन शैतान को देखा, उसकी अभिव्यक्ति में कोई उतार चढ़ाव नहीं था। चूँकि आदित्य रूथलेस को हरा सकता था तो वह ऐसा करने में कैसे असफल हो सकता था? वह अव्वल दर्जे का पद चाहता था। आदित्य को भी उन्हें रौंदना पड़ा था। अभी उसकी नज़रों में आदित्य, हुआ ताइक्सू और फेदर किंग, ये तीनों उसके लिए सबसे बड़ा खतरा थे। भट्टी के ऊपर एक अंतिम दिव्य चमक फूट पड़ी, जो कई चमकदार धधकते लंबे भालों के समान थी। यदि भालों का प्रकाश लोगों की ओर निर्देशित होता तो उनसे निकलने वाली गर्मी एक व्यक्ति को जीवित सेंकने के लिए पर्याप्त होती। निर्दयी शैतान बढ़ सकता है। अपने हाथ की एक लहर के साथ एक भयानक पिचकाली शैतान ढाल धधकती हुई प्रकाश किरणों के रूप में प्रकट हुई, जिसने गुसुतियानकी के हमले को सफलतापूर्वक रोक दिया। गुसुतियानकी ने अपने हाथों को लहराया, क्योंकि हवा में सनफायर की नौ गेंदें भट्टी में घुस गईं क्योंकि चारों ओर का तापमान तेज़ी से ऊपर की ओर बढ़ने लगा। जिसके बाद गड़गड़ाहट की आवाज़ें गूंज उठीं जैसे कि एक विशाल सूरज प्रकट हुआ, एक सुनहरे सूरज भाले में परिवर्तित हो गया जो गुसुतियानकी के हाथ में उड़ गया। इस विशेष भाले में असीम गर्मी थी, जो अपने आसपास की किसी भी चीज़ को राख में बदलने में सक्षम थी, जब तक कि गुसुतियानकी ने इसे चाहा। बाहर निकलते ही गुसुतियानकी के हाथ का लंबा भाला फूट पड़ा। भयानक सूरज भाला अंतरिक्ष के माध्यम से घुस गया, जिसने इसे बाधित किया, वह सब कुछ मिटा दिया। हवा में प्राचीन शैतान चिल्लाया। कई काले भाले बाहर की ओर फूटे, लेकिन जब गुसुतियानकी का सूर्य भाला गुजरा तो वे सभी जलकर राख हो गए। शैतान की ढाल टूटते ही एक गड़गड़ाहट की गड़गड़ाहट गूंज उठी। जिसके बाद जब रूथलेस का शैतान भाला व्यक्तिगत रूप से गुसुतियानकी के सूरज भाले के खिलाफ टूट गया तो उसने गुसुतियानकी की इस हड़ताल को रोकने में कामयाबी हासिल की। गुसुतियानकी अपने मूल स्थान पर खड़ा था क्योंकि एक लड़ाई उससे आगे बढ़ सकती थी। उसके हाथों की एक लहर के साथ भट्टी से और भी अधिक सूरज भाले दिखाई दिए। दर्शकों के दिलों को बहुत झकझोर कर रख दिया। एक सूरज भाले की शक्ति पहले से ही अकल्पनीय थी, अब अकेले रहने दें जब उनमें से बहुत सारे हैं। गुसुतियानकी के खिलाफ सामना करना। यह केवल स्पष्ट है कि निर्मम पराजित होगा। दर्शकों ने चुपचाप देखा जैसा उन्होंने देखा। गुसुतियानकी बहुत मज़बूत थी। पूर्वी प्रांत के शीर्ष रैंकर, नौ पीढ़ियों के एकल वंशज, जिनमें से सभी अमर राजा थे। उनकी भविष्य की उपलब्धियाँ निम्नतम पर भी एक अमर राजा होंगी। वे जन्म से ही जन्मजात परम चरित्र थे। निर्मम अपराजय शैतान राजा का शिष्य। हालाँकि उनकी क्षमता असीम थी और अत्याचारी युद्ध शक्ति थी, लेकिन वह आदित्य के खिलाफ पहली लड़ाई हार गए और इस दूसरी लड़ाई के लिए वह कोई और नहीं बल्कि गुसुतियान की थे। इसलिए कोई सस्पेंस नहीं था कि वह हार गए। इस मामले में रूथलेस के शीर्ष तीन रैंकिंग में प्रवेश करने की संभावना पहले से ही लगभग न के बराबर होगी।
फेदर किंग और मो वेन के बीच लड़ाई बेहद तीव्र है, अमर राजाओं ने बड़े ध्यान से देखा। युद्ध के मंच पर एक ही समय में कुल चार लड़ाइयाँ लड़ी गईं, दर्शकों को आकर्षण से भर दिया क्योंकि उन्होंने अपना पूरा ध्यान प्रतिभागियों पर केंद्रित कर दिया। इस समय अपने नक्षत्र की शक्ति उधार लेने पर पंख राजा तारों वाले आकाश के शैतान राजा की तरह लग रहा था। उसके पंख अतुलनीय रूप से देदीप्यमान थे, भयानक रनिक शिलालेखों से झिलमिलाते थे। मोवेन बर्फ और बर्फ की देवी की तरह हवा में उड़ गया। उसका ठंडा इरादा पूरी तरह से आगे बढ़ गया। उसने बर्फ की दुनिया में तत्वों को अपने पूर्ण लाभ के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की, क्योंकि उसने पंख राजा के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। जून मेंगचेन की लड़ाई हमेशा सबसे सीधी होती थी। ये कियानचेन की तलवार कला जटिल और गहरी थी, जबकि जून मेंगचेन ने पूरी ताकत के साथ सीधे तौर पर काम किया। वह एक सर्वोच्च राजा के रूप में परिवर्तित हो गया और एक ही दहाड़ के साथ, जिससे पूरी दुनिया कांप उठी। उससे उत्पन्न राक्षसी जानवर, युद्ध रथ और असीम अराजकता प्रतीत हो रही थी। वह इतना शक्तिशाली था कि उसने दुनिया में एक अद्वितीय आभा बिखेर दी। हालाँकि ये कियानचेन की तलवार कला शक्तिशाली थी, फिर भी इतनी भारी शक्ति का सामना करते हुए वह आसन्न खतरे में था और उसे एक नुकसानदेह स्थिति में रखा गया था, हर मोड़ पर जबरन दबाया जा रहा था। किंटा के साथ जी किंगजुआन की लड़ाई उतनी ही आकर्षक थी। जी किंगजुआन एक दिव्य बाज में बदल गया, जबकि किंटा एक स्वर्गीय देवता में बदल गया। हमलों के संदर्भ में यह स्पष्ट था कि जी किंगक्सुआन जून मेंगचेन से कमतर थी, उसके पास अपने कनिष्ठ भाई की तरह लड़ने का कोई तरीका नहीं था, ताकत के खिलाफ ताकत का मिलान करना। वह केवल गति में अपने लाभ पर निर्भर रह सकती थी और किंटा के खिलाफ हमलों की झड़ी लगा सकती थी। धधकते सुनहरे दिव्य बाज की गति बहुत तेज थी। विशेष रूप से तब जब जी किंगक्सुआन ने अपनी रक्तरेखा की शक्ति को उजागर किया, जिसने एक दिव्य बाज के प्रेत को प्रकट किया जिसने उसे पूरी तरह से ढक दिया। केवल एक पल में उसके पंख सौ से अधिक बार फड़फड़ाए क्योंकि वह प्रकाश की एक किरण में परिवर्तित हो गई जो उसके हमलों को शुरू करते समय युद्ध के मैदान के चारों ओर फैल गई। किंता जिस स्वर्गीय देवता में तब्दील हुआ वह उसे छू भी नहीं सकता था। किंता पूरी तरह से क्रोधित था, स्वर्ग का देवता नक्षत्र आसमान में लटका हुआ था, वह सब कुछ नीचे दबा देना चाहता था। जी क्विंगक्सुआन इतनी तेजी से आगे बढ़े कि अनगिनत आफ्टर इमेज बनाए गए, जिनमें से प्रत्येक में दिव्य बाज दिखाई दे रहे थे। अगले ही पल किंटा को निशाना बनाते हुए सभी दिव्य बाज ठीक उसी क्षण हमलों की एक धारा के साथ फूट पड़े। किंटा ने एक भयानक गर्जना छोड़ी और उसकी दोनों विशाल हथेलियाँ हिंसक रूप से टूटकर आसमान को ढकने लगीं। गगनभेदी गड़गड़ाहट की आवाजें अंतहीन रूप से गूंजती रहीं, क्योंकि उसने अपनी हथेलियों की ताकत के नीचे अनगिनत बाजों को कुचल दिया। लेकिन इस समय एक सुनहरे रंग का बाज ठीक उस पर गोता लगा रहा था। उसकी हथेलियाँ अवरोधन करने के लिए चलीं, लेकिन बाज की गति बहुत तेज थी। उसके हमलों को दरकिनार करते हुए किंता के सिर को निशाना बनाते हुए फिसल गया। किंता के हाव भाव काफी बदल गए क्योंकि उसने अपनी हथेलियों को अपने सिर के सामने रखा, उसकी रक्षा की। उस सुनहरे बाज ने फिर अपना लक्ष्य बदल दिया और वापस हवा में लौटने से पहले अपनी छाती से मांस की एक क्षैतिज रेखा निकाली। इस समय अगर जी किंगक्सुआन ने ऐसा चुना तो वो पहले से ही किंटा का दिल बहला सकती थी। किंटा ने अपना सिर नीचे किया और जी किंगक्सुआन की ओर देखने से पहले अपनी चोटों पर नजर डाली। आपकी गति मुझसे बेहतर है, लेकिन हमलों के मामले में मैं आप पर हावी हो सकता हूँ।
तो क्या? तुम हार गए जी किंगजुआन ने भावहीनता से बात की। अंत ही मायने रखता था। मैं वास्तव में हार गया हूँ, किंता राख हो गया था, वह लगातार दो लड़ाइयाँ हार चुका था। कितना बड़ा अपमान है उसके पास पहले से। ही शीर्ष तीन में शामिल होने की कोई उम्मीद नहीं है। इस समय ये कियानचेन अनिच्छा से दहाड़ा। उसका पूरा शरीर हवा में झूल रहा था। उन्हें जुन मेंगचेन ने भी हराया था। किंता और ये कियानचेन बेहद दयनीय थे। उनमें से दो को जून मेंगचेन और जी किंगक्सुआन द्वारा चुना गया था और वे मील के पत्थर बन गए। या अधिक सटीक रूप से वे आदित्य द्वारा चुने गए थे। स्वाभाविक रूप से इसकी मदद नहीं की जा सकती थी। जानबूझकर डोंगशेंग टिंग द्वारा लक्षित किए जाने के बाद पहले दो राउंड के दौरान आदित्य और उनके संप्रदाय के दो सदस्यों के परिणाम खराब रहे। यह अंतिम लड़ाई थी, उन्हें ध्यान आकर्षित करने के लिए सबसे भारी और प्रभावी तरीके का इस्तेमाल करना पड़ा। यहाँ तक कि अगर अंत में डोंगशेंग टिंग की छिपी साजिशों के कारण वे शीर्ष तीन का हिस्सा नहीं बन सके तो उन्हें कोई पछतावा नहीं होगा क्योंकि उन्होंने पहले ही अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर लिया है। उनके पास परीक्षण के पहले दो दौरों को बिल्कुल भी नियंत्रित करने का कोई तरीका नहीं था। यह अंतिम लड़ाई ही एकमात्र ऐसी चीज़ थी जिस पर उनका कुछ हद तक नियंत्रण था। स्वाभाविक रूप से उन्हें अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करना था, उन्हें कोई नहीं रोक सकता। वरिष्ठ भाई जी किंगक्सुआन की लड़ाई खत्म होते देख जून मेंगचेन ने आदित्य को बुलाया। उन्हें आगे किससे लड़ना चाहिए? इस समय आदित्य ने यह भी पता लगा लिया कि फेदर किंग और मो वेन के बीच लड़ाई खत्म हो गई है। उनके बीच की लड़ाई ने स्वर्ग और पृथ्वी को हिला दिया और यह बेहद तीव्र था। अंत में मो वेन स्वर्गीय तावीज दायरे के शिष्य अभी भी पश्चिमी प्रांत के शीर्ष रैंकर विंड डेविल रेस के फेदर किंग से हार गए। आदित्य की आँखों में तेज चमक आ गई। जून मेंगचेन और जी किंगक्सुआन दोनों ने दो लड़ाइयाँ लड़ी थीं और अमर राजाओं पर गहरी छाप छोड़ने के लिए पहले से ही पर्याप्त होनी चाहिए। लेकिन यह अभी काफ़ी नहीं था। इसके बाद जून मेंगचेन के लिए उसे एक भारी वज़न के खिलाफ लड़ने की ज़रूरत थी ताकि वह अपने युद्ध कौशल के साथ न्याय करने के लिए सभी को चुप करा सके। मेंगचेन फेदर किंग के खिलाफ लड़ो। फेदर किंग ने पहले ही मो वेन को हरा दिया था और शुरू में वह अगले मुकाबले में रूथलेस के खिलाफ लड़ने की योजना बना रहा था। जब तक जून मेंगचेन ने हैवीवेट की इस लड़ाई में फेदर किंग को हरा दिया, तब तक उनके बाकी विरोधियों में केवल गुसु तियानकी और हुआ ताइक्सू ही होने चाहिए। अन्य प्रतिभागी विचार के योग्य नहीं हैं और जून मेंगचेन को मो वेन के खिलाफ संघर्ष करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, जून मेंगचेन की आँखें उत्साह से चमक उठीं। फेदर किंग के खिलाफ लड़ रहे हैं? वह स्वाभाविक रूप से उत्साहित था। फेदर किंग दस प्रतिभागियों में से सबसे मज़बूत प्रतिभागियों में से एक था। कितना अहंकारी अमर भोज के विशेषज्ञ सभी सदमे से शुरू हुए। आदित्य वास्तव में जून मेंगचेन को फेदर किंग के खिलाफ लड़ना चाहता था। यह कैसा अत्याचारी था। जून मेंगचेन को अपने और करीब आते देख फेदर किंग की आँखों में तेज चमक आ गई, जैसे उसकी पीठ के पीछे बैंगनी सोने के पंख झिलमिला रहे थे।
जटिल रनिक नेटवर्क उसके पंखों पर झिलमिलाते थे, वे बस एक अविनाशी दिव्य हथियार के समान थे। इससे पहले मो वेन के खिलाफ अपनी लड़ाई के दौरान पंखों की इस जोड़ी ने मो वेन को एक बेहद दमनकारी धमकी और दबाव दिया था। किंगक्सुआन रूथलेस के खिलाफ लड़ो, आदित्य ने जी किंगक्सुआन से कहा। ठीक है, जी किंगजुआन ने सिर हिलाया और वह अपराजय शैतान राजा के शिष्य की ओर बढ़ी। रूथलेस पहले ही दो लड़ाइयाँ हार चुका था। यह साथी, ऐसा लगता है जैसे दस प्रतिभागियों के बीच इस अंतिम लड़ाई में सब कुछ उसके द्वारा निर्देशित किया जा रहा है। दर्शकों की नज़र आदित्य पर पड़ी। आदित्य मंच के केंद्र में खड़ा था क्योंकि उसने जून मेंगचेन को फेदर किंग के खिलाफ हमला करते हुए देखा जबकि जी किंगक्सुआन ने रूथलेस को चुनौती दी। एक ही पल में मंच पर हिंसक रूप से दो महान युद्ध छिड़ गए। यह विशेष रूप से फेदर किंग और जुन मेंगचेन के बीच लड़ाई के लिए था। वे दोनों अपनी पीढ़ी के सर्वोच्च राजाओं की तरह थे। फेदर किंग के बैंगनी सोने के पंखों ने लगातार वज्रपात के साथ हमले शुरू किए। जून मेंगचेन पागलपन में चिल्लाया, जिससे हवा कांपने लगी। उसकी शक्ति आकाश को भी हिला सकती थी और अत्यंत भयानक थी। आदित्य चारों को लड़ते हुए देखता रह गया। उनकी अभिव्यक्ति अत्यधिक रचित और शांत थी। यहाँ तक कि वह निश्चित नहीं था कि उसके छोटे भाई के पास कौन से ट्रंप कार्ड हैं, लेकिन वह जानता था कि वे निश्चित रूप से बेहद शक्तिशाली होंगे। ऐसा लगा कि जून मेंगचेन अपनी ताकत बढ़ाने के लिए एक सर्वोच्च प्राचीन शक्ति से शक्ति उधार ले सकता है और फेदर किंग की ताकत के बावजूद आदित्य का मानना था कि जून मेंगचेन विजयी होगी। उन्होंने पहले ही रूथलेस की युद्ध क्षमता का अनुभव कर लिया था। हालाँकि वह बहुत मज़बूत भी था, जी किंगजुआन को इसे संभालने में सक्षम होना चाहिए। ये दो लड़ाइयाँ लगभग पहले ही दी जा चुकी थीं। अपने लिए वह स्वाभाविक रूप से पीछे नहीं रह सकता था। वह मंच के पीछे की ओर चला गया और किंटा और ये कियानचेन को देखा। उन दोनों ने उसे शिष्टता से देखा क्योंकि उनकी आँखों में उनके रोष से उत्पन्न तीव्र ज्वाला थी। क्या तुम दोनों नाराज़ हो? आदित्य ने उन पर एक नज़र डाली और बोला, यदि आप हैं तो बस मेरे पास एक साथ आएँ। हालाँकि नियम कहते हैं कि हम किसी एक व्यक्ति पर गिरोह नहीं बना सकते हैं, मैं एक ही समय में आप दोनों के खिलाफ लड़ने को तैयार हूँ। यदि हम एक से लड़ते हैं तो आप में से कोई भी मेरा मैच नहीं है। एक पर बूम जैसे ही आदित्य की आवाज़ फीकी पड़ी, किंता ने ज़ोर से ज़मीन पर पटक दिया और गुस्से से दहाड़ने लगा। उसके चिल्लाने की शक्ति से पूरा स्थान हिल गया, और जहाँ तक ये कियानचेन का सवाल है, उसके पास से तलवार क्यूई का तूफ़ान पागलों की तरह बह निकला। दस प्रतिभागियों के हिस्से के रूप में आदित्य ने वास्तव में उन्हें एक साथ आने के लिए कहा क्योंकि अगर वे आमने सामने लड़े तो वे उसके लिए मैच नहीं थे। आदित्य, तुम सच में अहंकारी हो, किंता की आवाज़ कर्कश थी। आदित्य को तिरस्कार से घूरते हुए वह स्वर्ग के देवता के समान दस मीटर लंबे विशाल में बदल गया। उसके पीछे एक हज़ार मीटर विशाल विशाल का सिलहूट प्रकट हुआ। किंता वेस्टर्न डेजर्ट प्रीफेक्चर का दूसरा रैंकर है, जो हेवनली गॉड रेस में से एक है।
पिछली कुछ लड़ाइयों के दौरान वह वास्तव में लगातार दो बार हार गया था। यहाँ तक कि आदित्य ने इतने अहंकार से कहा कि वह चाहता था कि वे दोनों एक साथ उसके पास आएँ। आदित्य द्वारा दिखाया गया यह अहंकार इस संसार में अद्वितीय था। जैसे ही वह आदित्य के और करीब आया, ये कियानचेन से असीम तलवार निकल सकती थी। पिछले दो राउंड में उनकी रैंकिंग भी आदर्श नहीं थी और क्या वह भी एक गहन लड़ाई के इरादे से नहीं भरे थे। वह इस अंतिम लड़ाई के दौरान खुद को साबित करना चाहते थे। इस मामले में भले ही वह साधु बालक न बन सके, फिर भी एक मौका था कि अन्य अमर राजा उन्हें एक निजी शिष्य के रूप में स्वीकार करेंगे। लेकिन फ़िलहाल वह आदित्य के लिए एक पड़ाव बन गए। वे दोनों वास्तव में आदित्य के साथ गिरोह बनाने की तैयारी कर रहे थे। लेकिन आदित्य यही चाहता था और उसकी बातें भोज में सभी ने सुनी। उस मामले में ऐसा ही हो आदित्य को अपने अहंकार की कीमत चुकानी होगी। बूंद एक झिलमिलाती रूनिक चमक ने आदित्य के शरीर को ढक दिया। इसके चारों ओर घूमते हुए बाहरी परत एक राक्षसी कवच जैसी थी। उसके शरीर का आकार भी दस मीटर लंबा हो गया था। किंटा के समान आकार और उसके पीछे सुनहरे रॉक पंखों की एक चमकदार जोड़ी भी थी जो लगातार फड़फड़ाती थी। हर बार जब वे फड़फड़ाते थे तो एक जंगली तूफ़ान प्रकट होता था और आसपास के इलाकों को तहसनहस कर देता था। जैसे ही उसका दमन नक्षत्र आसमान में प्रकट हुआ, उसकी बैंगनी सुनहरी सूक्ष्म आत्मा चमक उठी। इसने एक असीम दमनकारी शक्ति का संचार किया। उनके दाहिने हाथ में एक तेज तलवार थी जो रक्त रंग की रोशनी से चमकती थी। यह एक राजा की तलवार की तरह थी, जो इस दुनिया में हर चीज़ पर अधिकार करने में सक्षम थी। उसकी विशाल बाईं हथेली में झिलमिलाती रोशनी में एक अत्यंत भयानक शक्ति समाहित थी। किंटा और ये कियानचेन करीब और करीब आ गए और आदित्य से निकलने वाली शक्ति को महसूस करने पर उनके चेहरे ठंडे और ठंडे हो गए। इस समय आदित्य ने अमर युद्ध कला को एक उज्ज्वल चमक के रूप में सक्रिय कर दिया, क्योंकि उसका आचरण एक अदमय युद्ध राजा के समान हो गया। बैंग बैंग बैंग, आदित्य ने युद्ध कला के तीसरे स्तर को शुरू से ही सक्रिय कर दिया। अभी आदित्य एक सर्वोच्च अद्वितीय राजा की तरह था, जहाँ कोई भी उसकी बराबरी नहीं कर सकता था। यहाँ तक कि स्वर्गीय परमेश्वर किंटा ने भी महसूस किया कि अभी उस पर एक दमघोंटू दबाव आ रहा है। जहाँ तक ये कियानचेन की बात है, उसकी इच्छा डगमगाने लगी क्योंकि वह अपने हाथों में तलवार को देख रहा था। वह सोच रहा था कि क्या उसकी तलवार आदित्य की राजा तलवार से मेल खा सकती है। जब सच में आमने सामने लड़ रहे थे, तभी उन्हें महसूस हुआ कि आदित्य की बातें कितनी दबंग थीं। जब किंटा और ये कियानचेन ने आदित्य के तुरुप के पत्ते देखे तो उनमें पहले जैसा आत्मविश्वास नहीं रहा। क्या इस आदमी ने वास्तव में आवेग के क्षण से दोनों को एक साथ चुनौती दी थी? हालाँकि उस परिदृश्य में वे केवल लड़ने का विकल्प चुन सकते थे। किंटा की हथेली फट गई, इस पूरे स्थान को ढक दिया, जिससे यह अनुभूति हुई कि अभी इस दुनिया में केवल वही हथेली मौजूद है। यह अत्यंत शक्तिशाली था, उसके समान स्तर के सामान्य आरोही निश्चित रूप से इस हस्तरेखा से कुचले जाएँगे।
और ठीक उसी तरह जैसे कि किंटा और ये कियानचेन दोनों ही आदित्य के प्रभुत्व को तभी महसूस कर सकते थे जब वे उसके करीब थे और उसका सामना कर रहे थे। आदित्य इसी तरह कौशल में गहराई और ताकत को केवल तभी महसूस कर सकता था जब वह अब उनके खिलाफ लड़ रहा था। आदित्य की बाईं हथेली को पटकने में कोई संकोच नहीं हुआ। वह बच नहीं पाया और सीधे हमला करने के लिए चुना। उसकी हथेली चमकदार रोशनी से झिलमिला रही थी, जिसमें असीम शक्ति थी जो सब कुछ नष्ट कर सकती थी। लगभग उसी क्षण ये कियानचेन चली गई। उसका शरीर एक पंख के समान हल्का और बिजली के बोल्ट की तरह तेज था। सीधे एक अत्याचारी तलवार की किरण को काटकर ऊपर की ओर आदित्य को दो भागों में विभाजित करना चाहता था। अपनी राजा तलवार से आदित्य का दाहिना हाथ काट डाला। उसकी तलवार बेहद धीमी दिखाई दे रही थी, लेकिन जैसे ही उसने काट दिया, एक तलवार की किरण सीधे फूट पड़ी और आसमान से उठी, ये कियानचेन की अत्याचारी तलवार की किरण को चीरते हुए। हथेली के खिलाफ हथेली, तलवार के खिलाफ तलवार। टेंपो में युद्ध के विस्फोट के रूप में गरजने वाले उछाल और लैक्रेशन की आवाजें आपस में जुड़ी हुई थीं। बूम किंटा सीधे जमीन पर पटक दिया और आदित्य की ओर दौड़ पड़ा। ये कियानचेन भी आगे बढ़ी, आदित्य को नजदीकी मुकाबले में उलझाना चाहती थी। हालांकि आदित्य के पंखों के फड़फड़ाने के साथ सुनहरी रोशनी चमक उठी क्योंकि वह एक हवा की चट्टान में तब्दील हो गया था जो सीधे दृष्टि से ओझल हो गया था। किंटा और ये कियानचेन पल भर के लिए रुक गए और उन्होंने आदित्य को देखा। आदित्य अब एक महान संत हवा की तरह था, उसकी चाल हवा की तरह थी। उसकी बाईं हथेली गुस्से से नीचे गिर गई, सीधे किंटा को निशाना बना रही थी और उसके दाहिने हाथ में राजा की तलवार ये कियानचेन पर जा गिरी। जिस तरह उसने रूथलेस की विशेषज्ञता को कुचलने के लिए भाले का इस्तेमाल किया, जो भाला भी था, वह अब किंटा के खिलाफ ताकत और ये कियानचेन के खिलाफ तलवार कला का इस्तेमाल कर रहा था। यह पहले से ही एक साधारण लड़ाई नहीं थी। वह अपने विरोधियों की ताकत का उपयोग करके और उन्हें पूरी तरह से जीतकर पिछले दो दौर के परीक्षण के कारण उन पर संदेह करने वालों के मुंह बंद करके सभी को यह दिखाना चाहते थे कि वह कितना शक्तिशाली था। बूम! जिस समय किंटा आदित्य से टकराया, उनकी हथेलियां सीधे आपस में मिल गईं। किंटा स्वर्गीय ईश्वर जाति से एक विशेषज्ञ हैं और उनका जन्म दैवीय शक्ति के साथ हुआ था। लेकिन जब उसकी हथेली आदित्य की हथेली से मेल खाती है तो वह स्पष्ट रूप से अपने ऊपर एक भयानक दबाव महसूस कर सकता था। आदित्य की हथेली का प्रहार असीम पराक्रम से भरी अदम्य शक्ति के समान था, जो पर्वत के समान भारी था। बस एक झटका लगा और आदित्य फिर गायब हो गया। किंटा के पास अपनी दूसरी हथेली से दूसरा हमला करने का समय भी नहीं था। आदित्य हवा में तैरता रहा क्योंकि उसके नक्षत्र का बैंगनी सुनहरा प्रकाश उस पर झर रहा था। हवा में दमन की असंख्य सुनहरी आकृतियां देखी जा सकती थीं, जो देवताओं के समान थीं। मैंने पहले कहा था, तुम लोग मेरे मैच नहीं हो, आदित्य ने फनी कमेंट किया। उसके बाद जैसे ही वह आकाश में ऊपर गया, प्रकाश की एक सुनहरी किरण की तरह एक पल में अविश्वसनीय ऊंचाइयों तक पहुंचते हुए उसका सिलहूट झिलमिला उठा। गड़गड़ाहट। एक क्षण बाद गगनभेदी गड़गड़ाहट की आवाजें जो कान के ड्रमों को गड़गड़ाती हैं, आसमान के माध्यम से अंतहीन रूप से गूंजती हैं।
यहाँ तक कि हवा भी मथ रही थी और इस क्षण जैसे जैसे दर्शकों ने अपना सिर झुकाया और देखते रहे, गड़गड़ाहट की आवाज़ें तेज और तेज होती गईं। वहाँ पर शानदार सुनहरी रोशनी की एक चमक ने आसमान को रोशन कर दिया। गड़गड़ाहट गड़गड़ाहट की आवाज़ तेज़ी से भयानक हो गई क्योंकि दर्शकों की आँखें वहीं टिकी हुई थीं। उन्होंने देखा कि एक अतुलनीय विशाल आकृति देदीप्यमान प्रकाश से झिलमिला रही है, एक अविश्वसनीय गति के साथ नीचे की ओर दौड़ रही है, जो सुनहरी बिजली के बोल्ट के समान है। न केवल यह आंकड़ा तेज था, बल्कि उसके नीचे की ओर दौड़ने की गति ने ऐसी ताकत का संचार किया कि सभी को लगा कि सर्वनाश आ गया है। किंता जो एक स्वर्गीय देवता में परिवर्तित हो गया था, उसने महसूस किया कि उसके कान के पर्दे मात्रा से लगभग बिखर रहे हैं। अपनी ओर दौड़ती विशाल आकृति को घूरते हुए उसका दिल बेकाबू होकर कांपने लगा क्योंकि उसने खुद से पूछा कि क्या वह इस प्रहार का सामना कर पाएगा। ये कियानचेन का दिल भी कांप रहा था। इस समय उन्होंने केवल आदित्य के सैकड़ों अवतारों को प्रकट होते हुए देखा, जो पूरे आकाश को धुंधला कर रहे थे। इस समय तो आकाश को भी ऐसा लगने लगा था कि वह टूटकर गिरने वाला है। अर्घ किंटा चिल्लाया। उसे लगा कि उसकी इच्छा टूटकर बिखरने वाली है। इससे पहले हुए परीक्षणों में भी उन्हें इससे पहले इतनी निराशा कभी नहीं हुई थी। वह पहले ही दो राउंड हार चुका था और अब हारना बर्दाश्त नहीं कर सकता था। साथ ही इस लड़ाई के लिए आदित्य इन दोनों के खिलाफ लड़ रहे थे। उसे जीतना ही था चाहे कुछ भी हो। हालाँकि सर्वोच्च हमलों को उसकी ओर विस्फोट करते हुए देखकर वह कैसे जीत सकता था? उसके जीतने का कोई रास्ता नहीं था। इस तरह के हमले का सामना करते हुए क्या वह अभी भी अपने जीवन की रक्षा कर सकता है? मैं मानता हूँ, किंटा दहाड़ा। इस शक्तिशाली प्रतियोगी ने वास्तव में लड़ाई जारी रखने की हिम्मत न करते हुए स्वीकार करने की पहल की। किंटा की इस दहाड़ ने ये कियानचेन के आत्मविश्वास को भी तोड़ दिया। उस स्वर्ग विनाशक आक्रमण को निकट आते देख वह भी गरज कर बोला, मैं हार मानता हूँ। जैसे ही ये कियानचेन की आवाज़ सुनाई दी, कई अवतार समाप्त हो गए और केवल एक ही रह गया। दूर एक विस्फोटक शोर गड़गड़ाया, वह आदित्य अपने हमले को पुनर्निर्देशित कर रहा था। बस प्रचंड हवा गूंज उठी। आदित्य रुका और हवा में तैरने लगा। उनकी 100 मीटर की फिजिक बेहद प्रभावशाली थी। उस अत्याचारी आक्रमण को उसने बलपूर्वक रोक दिया। उसने किंटा और ये कियानचेन को अपने नीचे देखा। इस लड़ाई का उद्देश्य पहले ही प्राप्त हो चुका था। इससे पहले उन्होंने अपराजय शैतान राजा के शिष्य रूथलेस को हराया था। और यह लड़ाई वह किंटा और ये कियानचेन पर विजयी रहा। इस मामले में पहले से ही तीन प्रतिभागी थे जो उससे हार गए थे। उनसे पहले केवल गुसुतियान की हुआ ताइक्सू, फेदर किंग और मो वेन ही बचे थे। कितना शक्तिशाली यह अंतिम लड़ाई उन तीनों के लिए स्वर्ग बन गई थी। वे अपनी पिछली रैंकिंग की शर्म और अपमान को साफ करते हुए खुद को साबित करना चाहते थे। जब दर्शकों ने आदित्य की ताकत को दो शक्तिशाली प्रतिभागियों को स्वीकार करने के लिए मजबूर किया तो उनके दिल कांपने लगे। यह कितना भयानक था। अभी आदित्य को रोकने वाले थोड़े ही थे। हो सकता है केवल गुसुतियान की ही उसके खिलाफ खड़े हो सकते थे। इसके अलावा पहले दौर के शीर्ष रैंकर्स गुसुतियान की और हुआ ताइक्सू के लिए उन्होंने इस अंतिम लड़ाई में अभी तक अपनी असली ताकत नहीं दिखाई है।
वे दोनों निरंकुश रूप से मज़बूत होने चाहिए और कोई यह सोचे बिना नहीं रह सकता कि क्या वे आदित्य को रोकने में सक्षम थे। आदित्य ने जून मेंगचेन और फेदर किंग, जी किंगक्सुआन और रूथलेस के बीच लड़ाई की ओर नज़र डाली। दोनों की लड़ाई पहले से ही चरमोत्कर्ष पर पहुँच रही थी। अभी फेदर किंग ने पहले ही अपनी सभी तकनीकों का उपयोग कर लिया था, जबकि जून मेंगचेन पहले से कहीं अधिक देदीप्यमान था। इससे आदित्य कुछ हद तक चौंका। जून मेंगचेन हवा में तैरने लगा जैसे उसके पीछे एक स्पष्ट आकाश का चित्र दिखाई दिया। या अधिक सटीक रूप से यह दुनिया का एक हिस्सा था। वो तो क्लियर स्काई वर्ल्डली डायग्राम था और अभी भीतर ऊर्जा का उतार चढ़ाव साफ़ देखा जा सकता था। यह ऐसा था मानो जून मेंगचेन इस विश्व रेखाचित्र के भीतर ऊर्जा को पूरी तरह से नियंत्रित कर सकते हैं। बूम स्वर्ग और पृथ्वी पर एक दमघोंटू दबाव छा गया क्योंकि सभी अमर राजा सदमे में उठ खड़े हुए जून मेंगचेन में हो रहे परिवर्तनों को देख रहे थे। हे भगवान, यह है। यहाँ तक कि उस अमर अमर राजा के लिए भी, जो अनगिनत वर्षों से जीवित है, वह भी जून मेंगचेन को विस्मय के साथ घूरते हुए सदमे में चिल्लाए बिना नहीं रह सका। ओल्ड मैन इमोर्टल किंग, कई दर्शकों ने अपनी निगाहें अमर अमर राजा की ओर घुमाई क्योंकि उनके चेहरों पर हैरानी के भाव दिखाई दे रहे थे। उनकी आँखें तेज से टिमटिमा रही थीं क्योंकि भीतर भ्रम की अभिव्यक्ति देखी जा सकती थी। वास्तव में क्या चल रहा था? कोई गलती नहीं है, यह वास्तव में है। यह सोचने के लिए कि ऐसा व्यक्ति आएगा और इस अमर भोज में भाग लेगा, अमर अमर राजा की टकट की सदमे से खुली हुई थी। दोंगशेंग टिंग की आँखें भी अविश्वसनीय रूप से तेज हो गईं। यहाँ तक कि राजकुमारी ग्लेज जो उसके बगल में थी, अचानक सीधे बैठ गई क्योंकि उसकी आँखों में उत्साह का एक हल्का सा संकेत देखा जा सकता था। क्या यही वह व्यक्ति था जिसे उसके पिता श्वेत सम्राट खोज रहे थे? उनके हमलों को अभी भी बहुत सरल माना जाता है। सबसे अधिक संभावना है, उन्हें अभी भी अपनी क्षमता का कोई अंदाज़ा नहीं है। महामहिम को बधाई, इस बार महामहिम ऐसे उत्कृष्ट शिष्य को लेने में सक्षम होंगे, अमर अमर राजा ने अपने स्वर में ईर्ष्या के साथ बात की। इस समय के आसपास पूर्वी ऋषि अमर सम्राट को एक खजाना उठाया गया माना जा सकता है। लेकिन कितना हास्यास्पद है, इससे पहले उसका अपना बेटा अभी भी जानबूझकर इस आदमी जून मेंगचेन को निशाना बना रहा था और उसके लिए मुश्किलें खड़ी कर रहा था। आदित्य हैरान रह गया। जून मेंगचेन के पीछे दिखाई देने वाली घटना ने वास्तव में सभी अमर राजाओं को चौंका दिया, जिससे वे सभी खड़े हो गए। ज़ाहिर है, वे इससे बेहद हैरान थे। ऐसा लगता है जैसे जूनियर भाई जून असाधारण पैदा हुआ था, अमर राजाओं को चौंकते देख आदित्य धीमी आवाज़ में बोले। इन प्राचीन अस्तित्वों के लिए, हालाँकि उनके जैसे प्रतिभाओं के पास उत्कृष्ट प्रतिभा हो सकती है, उनके पास अमर राजा के दायरे में कदम रखने का अवसर मात्र है। एक अमर राजा एक सर्वोच्च अस्तित्व है। आकाशीय घटना आरोही बस बहुत कमज़ोर थे, चाहे उनकी प्रतिभा कितनी भी ऊँची क्यों न हो, अमर राजाओं के लिए इससे बहुत ज़्यादा चौंकना असंभव था। अतएव वे अमर राजा आदि से लेकर अब तक शांत अवस्था में रहकर युद्धों को देखते रहे।
ऐसा कुछ भी नहीं था जिससे उन्हें बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ हो। इसके अलावा, यह देखते हुए कि दीपफ्लेम अमर राजा कितना ऊँचा है, उत्कृष्ट प्रतिभा के बावजूद आदित्य और उसके दो साथी संप्रदाय के सदस्यों ने दिखाया, दीपफ्लेम अमर राजा ने बिल्कुल भी परवाह नहीं की। क्योंकि प्रतिभा के साथ इसका मतलब यह नहीं था कि वे अमर राजा बन जाएँगे। अधिक से अधिक वे केवल एक शक्तिशाली संप्रदाय में शामिल हो सकते थे। लेकिन अभी मौजूद सभी अमर राजा जून मेंगचेन की वजह से उठ खड़े हुए। यह क्या दर्शाता है? क्या इसका मतलब यह है कि भविष्य में जून मेंगचेन के पास एक ऐसा अस्तित्व बनने की बहुत अधिक संभावना थी जो एक अमर राजा से आगे निकल जाए? सदमे के उस क्षण के बाद वे अमर राजा अपने आसन पर लौट गए। आखिरकार वे परम अस्तित्व थे और अपनी मानसिक स्थिति को जल्दी से समायोजित करने में सक्षम थे। हालाँकि वे अब बैठे हुए थे, फिर भी जब वे हवा में युद्ध को देख रहे थे तब उनकी आँखें रुचि से चमक रही थीं। डोंगशेंग टिंग भी जून मेंगचेन के परिवर्तन को देख रहे थे। उसने पहले से ही जून मेंगचेन और फेदर किंग के बीच लड़ाई की परवाह नहीं की थी, क्योंकि यह अब उतना महत्वपूर्ण नहीं था। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह जून मेंगचेन के शरीर पर एक पौराणिक घटना देखेगा। इस मामले में जानबूझकर डोंगशिंग टिंग को निशाना बनाने के लिए जो पहले व्यवस्थित किया गया था, वह बस अपने ही पैर को कुचलने के लिए एक पत्थर उठा रहा था। यह देखते हुए कि इस घटना में ऐसा चरित्र प्रकट हुआ था, उनके शाही पिता निश्चित रूप से उन्हें एक शिष्य के रूप में स्वीकार करेंगे। इसके अतिरिक्त यह केवल एक सामान्य शिष्य के स्थान पर एक व्यक्तिगत शिष्य होगा। चाहे जो भी हो, जून मेंगचेन को शीर्ष तीन में प्रवेश करना था। उनकी हरकतें पहले हास्यास्पद थीं, अब दृष्टिहीन हैं। इसे भूल जाओ, चूँकि यह मामला है, यह आदमी वास्तव में पालन पोषण के योग्य है। शाही पिता द्वारा उसे एक व्यक्तिगत शिष्य के रूप में स्वीकार करने के बाद हम उसे आदित्य के साथ सभी रिश्तों को तोड़ देंगे। मुझे यकीन है कि उसे पता होगा कि उसे क्या चुनना है, चुनना, डोंगशिंग टिंग ने विचार किया। पूर्ण प्रलोभन के सामने सामान्य साथी संप्रदाय के सदस्य होने के नाते यहाँ तक कि एक गुरु और शिष्य भी एक दूसरे के खिलाफ हो सकते हैं। अगर उसके शाही पिता पूरी ताकत से जुन मेंगचेन का पालन पोषण करने के लिए तैयार थे तो जुन मेंगचेन के लिए अपने वर्तमान संप्रदाय को छोड़ना और अपने गुरु के साथ बाहर होना अजीब नहीं होगा। अकेले एक वरिष्ठ प्रशिक्षु भाई आदित्य के साथ संबंध तोड़ना तो दूर की बात है। क्या वे इस अमर भोज में केवल एक ही उद्देश्य से नहीं आए थे? अब वह जून मेंगचेन को यह अवसर देने को तैयार था। और इसी क्षण मुकाबला अंत में समाप्त हो गया। जून मेंगचेन ने अपना तुरुप का पत्ता जारी करने के बाद शक्तिशाली फेदर किंग अब उनके हमलों को सहन नहीं कर सका। पंख राजा हार गया था। हवा में तैरते ही फेदर किंग के पंख फड़फड़ाने लगे। उसके शरीर पर घाव देखे जा सकते थे क्योंकि उसकी आभा में उतार चढ़ाव आया। अपना सिर झुकाकर और उस अतुलनीय रूप से देदीप्यमान जून मेंगचेन को घूरते हुए उसने अपने दिल में एक मज़बूत अनिच्छा महसूस की। जुन मेंगचेन के हमले बहुत भारी थे, उसके खिलाफ खड़े होने का कोई तरीका नहीं था। इस अंतिम लड़ाई के लिए यह उनकी पहली हार थी। वह पहले दो राउंड में भी शीर्ष दो रैंकिंग में से एक हासिल करने में सफल नहीं रहे। पहले दौर में वह तीन स्थान पर था, दूसरे दौर के लिए वह चार स्थान पर था। इस मामले में उनकी उम्मीद पहले से ही बेहद पतली है, अगर वह शीर्ष तीन रैंकर्स में से एक बनना चाहते हैं।
इससे पहले कि उसे मौका मिले, उसे अब से सभी लड़ाइयाँ जीतनी होंगी। अगर वह एक बार फिर हार गए तो फिर कोई उम्मीद नहीं है। मम्म, अगर यह मामला है तो मेंगचेन को हुआ ताइक्सू और गुसु तियानकी के खिलाफ केवल दो और लड़ाई लड़ने की ज़रूरत है, आदित्य ने चुपचाप सोचा। और संयोग से जून मेंगचेन उसकी दिशा पर नजरें गड़ाए हुए था। जून मेंगचेन, जो राजा के कवच में था, ने दुनिया में एक अद्वितीय आभा बिखेरी। वह आदित्य को देखकर मुस्कुराया, वरिष्ठ भाई, एक ब्रेक लें, आपके पास लड़ने के लिए बहुत कम लड़ाइयाँ बाकी हैं, आदित्य बोला। जून मेंगचेन ने सिर हिलाया और अपनी आभा वापस ले ली। लेकिन अमर भोज आदित्य की तरह शांत नहीं था। जून मेंगचेन के कारण वास्तव में एक तूफ़ान आ गया था। महाराज जुन मेंगचेन की ताकत को देखते हुए उन्हें शीर्ष तीन में से एक बनने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली होना चाहिए। हालाँकि उनका पहले का प्रदर्शन उतना अच्छा नहीं था, फिर भी इस भर्ती कार्यक्रम का मानदंड अभी भी मुख्य रूप से किसी की प्रतिभा और युद्ध कौशल पर रखा गया है। बस इसके द्वारा उसके पहले के प्रदर्शन को देखते हुए यह पहले से ही शीर्ष तीन में स्थान की गारंटी के लिए पर्याप्त है, डोंगशिंग टिंग के अलावा पूर्वी ऋषि अमर संप्रदाय के एक सर्वोच्च अमर राजा ने कहा। हालाँकि उसका लहजा अस्पष्ट था, यह स्पष्ट था कि वह डोंगशिंग टिंग की ओर इशारा कर रहा था कि जुन मेंगचेन को शीर्ष तीन का हिस्सा बनना चाहिए, चाहे कुछ भी हो। यदि नहीं तो पूर्वी ऋषि अमर सम्राट ने उन्हें एक शिष्य के रूप में स्वीकार नहीं किया तो शायद वे उनके संप्रदाय में शामिल होने के इच्छुक नहीं होंगे। भोज में यहाँ बहुत सारे अमर राजा हैं जो उसे अपने विंग के तहत भर्ती करने के लिए तैयार थे। स्वाभाविक रूप से वह जिस व्यक्ति से सबसे ज़्यादा डरता था, वह राजकुमारी ग्लेस के अलावा कोई नहीं था। राजकुमारी ग्लेस इतनी दूर से इस अमर भोज में शामिल होने के लिए आई थी और उन्हें उसके असली उद्देश्य के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। इसके अलावा जून मेंगचेन ने एक पौराणिक घटना को प्रकट किया था और श्वेत सम्राट की बेटी के रूप में वह यह समझने में कैसे विफल हो सकती थी कि इसका क्या अर्थ है। यदि जून मेंगचेन शीर्ष तीन में नहीं आती तो क्या यह राजकुमारी अपने शाही पिता की ओर से कार्य नहीं करती और उसे सीधे भर्ती नहीं कर देती? महम, उसकी प्रतिभा बहुत अच्छी है। उसके बाद के प्रदर्शन को देखते हैं। उसके लिए शीर्ष तीन में प्रवेश करने की बहुत अधिक संभावना है, डोंगशिंग टिंग ने सिर हिलाया और जवाब दिया। अमर राजा स्वाभाविक रूप से उसका अर्थ समझ गए। महारानी, इस समय राजकुमारी ग्लेज ने अपनी आँखें घुमाई और उसकी आँखों में एक रहस्यमयी मुस्कान तैर गई। इससे पहले जुन मेंगचेन को पहले राउंड में छह और दूसरे राउंड में सात स्थान मिला था। इस तरह के प्रदर्शन को कमज़ोर माना जा सकता है और हालाँकि तीसरे राउंड के दौरान उनका प्रदर्शन खराब नहीं है, क्या वह वास्तव में शीर्ष तीन में प्रवेश कर सकते हैं? राजकुमारी ग्लेज ने पूछताछ की। राजकुमारी के शब्द बिल्कुल वही हैं जो मैं अपने दिल में सोच रहा हूँ। लेकिन इस अमर भोज का उद्देश्य आखिर मेरे शाही पिता के लिए सबसे उत्कृष्ट प्रतिभा वाले शीर्ष तीन शिष्यों का चयन करना है। हालाँकि जून मेंगचेन के पहले के प्रदर्शन वह नहीं है।
महान अंतिम दौर में उसने जो ताकत दिखाई थी, वह पहले से ही उसे योग्य से अधिक बनाती है। डोंगशेंग टिंग की आवाज़ शक्तिशाली और गुंजायमान थी क्योंकि उन्होंने आश्वासन के साथ बात की थी। उस मामले में इस युवक के बड़े भाई आदित्य। इस दौर के दौरान उसका प्रदर्शन वैसे भी जून मेंगचेन से कमतर नहीं है। अगर जून मेंगचेन शीर्ष तीन में प्रवेश करती है तो क्या ऐसा हो सकता है कि आदित्य भी हो? प्रिंसेस ग्लेज ने अपनी निगाहें मंच की ओर घुमाई और उनके चेहरे पर मुस्कान आ गई। अगर डोंगशेंग टिंग ने केवल जून मेंगचेन को चुना और आदित्य को नहीं तो इस घटना की निष्पक्षता तुरंत सवालों के घेरे में आ जाएगी। इसलिए हमें अभी भी उनके बाद के प्रदर्शनों पर नज़र रखने की आवश्यकता है। यदि आदित्य का प्रदर्शन समान रूप से उत्कृष्ट है तो वह स्वाभाविक रूप से शीर्ष तीन का भी हिस्सा हो सकता है। डोंगशेंग टिंग को इस तरह जवाब देने के लिए मजबूर होना पड़ा। यह सुनकर राजकुमारी ग्लेज ने आगे कुछ नहीं कहा। गुसुतियान की हुआ ताइक्सू, जून मेंगचेन और आदित्य। पहले से ही चार लोग थे। इसके अलावा शक्तिशाली फेदर किंग भी है। इन पाँच लोगों के साथ शीर्ष तीन रैंकर्स के लिए केवल तीन स्थान हैं। वह देखना चाहती थी कि डोंगशेंग टिंग वास्तव में कैसे चुनाव करेंगे। मंच पर अंतिम लड़ाई जारी रही। जब जी किंगजुआन ने रूथलेस को हराया तो अपराजय डेविल किंग का चेहरा बेहद भद्दा हो गया। तीसरा दौर शुरू होने के बाद उनके शिष्य रूथलेस लगातार हार गए, एक भी लड़ाई नहीं जीत पाए। एक गुरु के रूप में उनका चेहरा पूरी तरह से फेंक दिया गया था। हालाँकि यह सिर्फ़ इतना संयोग था क्योंकि जो लोग रूथलेस के खिलाफ लड़े थे, वे बहुत मज़बूत थे। शैतान कल्टीवेटर के रूप में भी रूथलेस के पास बहुत अधिक लाभ नहीं था और इतनी बार पराजित होने के बाद उसके पास अब शीर्ष तीन के लिए क्वालिफाई करने का मौका नहीं था। प्रतियोगिता बहुत तीव्र थी। मो वेन और ये कियानचेन भी इस समय लड़ रहे थे और उनकी लड़ाई को देखते हुए ये कियानचेन स्पष्ट रूप से हीन थी। ऐसा प्रतीत होता है कि कियान प्रीफेक्चर का यह शीर्ष रैंक परीक्षण के इस अंतिम दौर में कई लोगों के लिए पहला कदम बन गया है। इसके अलावा गुसुतियानकी ने भी लड़ाइयों की तलाश शुरू कर दी। रूथलेस को हराने के बाद वह किंटा की ओर बढ़ा। जो चीज़ें आदित्य और उनके साथी संप्रदाय के सदस्यों ने पूरी की, वे भी ऐसा कर सकते थे। गुसुतियानकी के लिए केवल शीर्ष रैंक ही उनका लक्ष्य था। गुसुतियानकी के खिलाफ सामना करते समय किंटा के दबाव की अच्छी तरह से कल्पना की जा सकती है। वह ये कियानचेन जैसा ही था, दोनों बेहद दयनीय स्थिति में थे। अब तक उन्हें एक भी जीत नहीं मिली थी। ऐसा लगता है कि इस अंतिम लड़ाई के लिए रूथलेस, किंटा और ये कियानचेन पहले से ही अंतिम स्थान पर होना तय है। पहले दो राउंड के लिए अपने स्कोर को सारणीबद्ध करने के बाद वे शीर्ष पाँच में भी नहीं पहुँच पाएँगे, दर्शक मुग्ध हो गए। वास्तव में अभी कई प्रतिभागी अब शीर्ष तीन का हिस्सा बनने के लिए योग्य नहीं थे। उन तीनों के अलावा मो वेन को भी कोई उम्मीद नहीं थी। वास्तव में शक्तिशाली पंख राजा की भी आशा बहुत पतली थी। अभी फेदर किंग आदित्य को घूर रहा था क्योंकि उसकी आँखों में एक तीव्र लड़ाई का इरादा टिमटिमा रहा था। वह आदित्य से लड़ना चाहता था। आदित्य ने भी उसे देखा, लेकिन उसकी अभिव्यक्ति एक निर्लजता की थी, जिसमें कोई भावना नहीं थी। यह ऐसा था जैसे फेदर किंग वह विरोधी नहीं था जिसके साथ वह लड़ना चाहता था। पंख राजा ने आदित्य की अभिव्यक्ति पर ध्यान दिया।
वह आदित्य की ओर कदम से कदम मिलाकर चला क्योंकि उसके चेहरे पर अहंकार देखा जा सकता था। उसके बैंगनी सोने के पंख तेज़ी से फड़फड़ा रहे थे, जिससे एक भयानक ताकत निकल रही थी। मेरे रास्ते से हट जाओ, आदित्य ने फेदर किंग की ओर देखा और वह भावहीन होकर बोला। बस पंख राजा के पंख फड़फड़ाने लगे, जिससे एक हिंसक बवंडर फूट पड़ा, जैसे ही वह एक पल में आदित्य के सामने पहुँचा। फिर उसने अपना हाथ उठा लिया और उसे एक भयानक पंजे में फंसा दिया क्योंकि इसने आदित्य को निशाना बनाते हुए जगह को चीर दिया। आदित्य ने अपने दाहिने हाथ से हमला करने के लिए ठंडे स्वर में सूंघा। गड़गड़ाहट की आवाज़ें हवा के माध्यम से गूंजती हैं और एक ही पल में कई प्राचीन घंटियाँ निकल जाती हैं, जिससे पूरा स्थान झंकार की आवाज़ से गूंज उठता है। पंख राजा गुस्से में दहाड़ा क्योंकि वह मूल रूप से आदित्य को एक ही वार से कुचल देना चाहता था। घंटी की झंकार अंतहीन रूप से जारी रही, क्योंकि सुनहरी आपदा बिजली ने फेदर किंग पर विस्फोट किया, उसे इतनी बुरी तरह झटका दिया कि उसकी आत्मा भी हिल गई। आदित्य का पूरा शरीर एक तीव्र युद्ध प्रकाश से चमक रहा था, और जब फेदर किंग ने अब आदित्य की ओर देखा तो उसने आदित्य के चारों ओर घूमते हुए एक चमकदार लड़ाई का प्रभामंडल देखा। टकराना अंत में पंख राजा अब प्राचीन घंटियों द्वारा आपदा बिजली को सहन नहीं कर सका और जल्दबाजी में पीछे की ओर भाग गया। आदित्य ने पीछा करने की जहमत नहीं उठाई, वह अपने मूल स्थान पर खड़ा रहा और पंख राजा को भावहीन रूप से देखता रहा। किंगक्सुआन इस लड़ाई को जीतने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करें, आदित्य ने प्रोत्साहित किया। जी क्विंगजुआन फिर फेदर किंग की ओर बढ़ा और उसकी पीठ के पीछे दिव्य बाँस पंखों की एक जोड़ी बन गई, जो एक शानदार रोशनी के साथ झिलमिला रही थी। पंख राजा की आँखें सिकुड़ गईं। आदित्य चाहता था कि जी किंगजुआन उसके खिलाफ लड़े। आदित्य उसके प्रति तिरस्कार महसूस करने लगा, उससे लड़ने के लिए अनिच्छुक था। आदित्य इससे पहले भी काफ़ी लोगों को तबाह कर चुका था। उसने अपना प्रभुत्व स्थापित करने के लिए फेदर किंग को एक उपकरण के रूप में इस्तेमाल करना ज़रूरी नहीं समझा। अभी उसकी दृष्टि में मूल रूप से फेदर किंग नहीं था। बूम फेदर किंग की आभा आसमान में छा गई। जून मेंगचेन से हारने के बाद आदित्य ने वास्तव में उससे लड़ने से इनकार कर दिया। यह किस हद तक अपमान है?